Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। सो, आज के इस वीडियो सेशन में हम जनवरी फोर्थ वीक के सभी Current Affairs एक साथ कवर करने वाले हैं। जो भी एस्पिरेंट्स हमारे Daily Current Affairs नहीं देख पाते हैं वो इस वीडियो के थ्रू अपने जनवरी फोर्थ वीक के सभी Current Affairs को कवर कर सकते हैं। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current Affairs Funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है वो आपको हमारी इसी ऐप पर उपलब्ध हो पाएगा। तो हम आपको Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक जी की PDF भी प्रोवाइड करते हैं। ये सभी टॉपिक्स हैं जो कि हम आपको PDF फॉर्मेट प्रोवाइड करते हैं। तो यदि आप हमारा एक कोर्स लेना चाहते हैं, PDF कोर्स लेना चाहते हैं, तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा। अगर आपका कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। भारतीय किसान उर्वरक सहकारी यानी इफ्को के अध्यक्ष कौन बने हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है। So Dilip Sanghani has become the chairman of Indian Farmers Fertiliser Cooperative. तो देखिए, दिलीप संघानी आपको जानना चाहिए, ये गवर्नमेंट ऑफ गुजरात में पहले कैबिनेट मिनिस्टर भी रहे हैं और अब ये इफ्को यानी इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइज़र कोऑपरेटिव इसके सत्रहवें चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं। आपको जानना चाहिए क्यों नियुक्त किए गए हैं, क्योंकि इनसे पहले जो इस पद पर काबिज थे बलविंदर सिंह नकई, तो इनका जो है हाल ही में निधन हो गया था। इनक्यूबेंट थे, यानी कि इस पद पर ये तब बने हुए थे जब इनका निधन हुआ, उसको बोलते हैं इनक्यूबेंट। बाकी आपको जानना चाहिए इफ्को का हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है और इसकी स्थापना तीन नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को हुई थी। दो हज़ार इक्कीस के लिए ICC men's T twenty team of the year का कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है। So Babar Azam has been named as the captain of the ICC men's T twenty team of the year. देखिए, आपको जानना चाहिए बाबर आजम को ICC men's T twenty of the year का जो है कैप्टन बनाया गया है। साथ ही साथ इनको ICC men's ODI team of the year का कैप्टन भी बनाया गया है। आपको जानना चाहिए फिर से कोई भी Indian ICC ODI team of the year में शामिल नहीं है, ना ही कोई ICC T twenty men's team of the year में शामिल रहा। बल्कि जो स्मृति मंधाना है, जो भारतीय महिला क्रिकेटर हैं, इनको women's T twenty team of the year में जगह मिली है। तो ये पूरी टीम है ICC men's ODI team of the year की। आप देख सकते हैं यदि आप जिज्ञासु हैं थोड़ा कि कौन-कौन इसमें शामिल है। बाकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कौन-कौन शामिल है।
किस प्रशांत द्वीप के पास समुद्र के भीतर ज्वालामुखी फट गया जिससे पूरे क्षेत्र में सुनामी की लहरें उठी हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन बी है। So an under sea volcano erupted close to Pacific island of Tonga sending tsunamis waves across the region. जानेंगे इसके बारे में। देखिए पैसिफिक कंट्री है टोंगा, तो यहाँ पर एक वॉल्केनिक इरप्शन हुआ है समुद्र के बीच में और इस वोल्केनो का नाम है हुंगा तोंगा हुंगा हापाई वोल्केनो। तो इसके कारण जो तोंगा की कैपिटल है नुकुआलोफा, तो यहाँ पर भी जो है सुनामी की लहरें काफ़ी तेज प्रभाव से आई हैं। आपको जानना चाहिए टोंगा की करेंसी पांगा है और ये एक आर्किपेलागो है। आर्किपेलागो मतलब क्या होता है? आ, कोई इस तरह का एरिया जहाँ पर कोई मान लीजिए लेक है या फिर रिवर है या फिर ओशन है, यहाँ पर कई सारे आइलैंड होते हैं, ठीक है, एक चैन बनी होती है आइलैंड की, उसको बोलते हैं आर्किपेलागो। और 169 आइलैंड्स हैं यहाँ पर, जिनमें से केवल 36 ही इनहेबिटेड हैं। आरबीआई के आंकड़ों के अनुसार सितंबर 2021 के लिए डिजिटल भुगतान सूचकांक क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी है। So 304.06 is the digital payments index for September 2021 as per RBI data. हम जानेंगे इसके बारे में। देखिए आपको जानना चाहिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कुछ टाइम पहले digital payments index RBI DPI इसकी घोषणा की थी और इसमें इन्होंने मार्च 2018 को अपना बेस ईयर बनाया था। तो इसका उद्देश्य यही था कि भारत में डिजिटलीकरण, डिजिटाइजेशन कितनी तेज़ी से बढ़ रहा है और क्या आंकड़े हैं उसके, तो उनको एक नंबर में पिरोया जाए, एक नंबर में उनको बताया जाए। तो इसलिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने डिजिटल पेमेंट्स इंडेक्स जारी किया था और इसका बेस ईयर रखा था मार्च 2018। तो अब अगर हम लेटेस्ट आंकड़े देखें सितंबर 2021 के, तो ये रहा है जो डिजिटल पेमेंट इंडेक्स है, ये रहा है 304.06, जबकि मार्च 2021 का रहा 270.59। अब हम इसको मार्च के साथ कंपेयर कर रहे हैं, ये भी अभी जानेंगे। पहले आप ये देख लीजिए मार्च 2018 बेस ईयर है और बेस ईयर का जो R R B I D P I index रहा ये 100 रखा गया था। बेस ईयर का कितना है 100। और अब मार्च 2021 में देखिए आप 270 रहा और सितंबर 2021 में 304 रहा। अब जानेंगे ऐसा क्यों है। देखिए तो ये जो डी पी आई इंडेक्स है इसमें पांच ब्रॉड पैरामीटर्स यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बताए थे। देख लेते हैं कौन कौन से। एक तो पेमेंट इनेबलर्स है जिसका वेटेज है 25%, दूसरा है payment infrastructure demand side factors, तीसरा payment infrastructure supply side factor, चौथा है पेमेंट परफॉर्मेंस और पांचवा है कंज्यूमर सेंट्रिसिटी।
अब देखिए आपको जानना चाहिए सेमी एनुअल बेसिस पर जारी किया जाता है या पब्लिश किया जाता है। अब देखिए इससे पहले मार्च 2021 का आंकड़ा आया था। अब मार्च के बाद अगर आप छः महीने जोड़े तो क्या आ गया, सितंबर 2021 का। ठीक है, सितंबर 2021 के आंकड़े आरबीआई ने जारी किया है, क्योंकि हर छः महीने बाद इसको जारी किया जाता है। लेकिन आगे भी आप देखिए कि with a lag of four months, चार मंथ की देरी बाद इसको लॉन्च किया जाता है। एक तो ये हो गया कि हर छठे महीने लॉन्च किया जाएगा, साथ ही चार महीने देरी, जो प्रेजेंट टाइम है उससे चार महीने पीछे का डेटा दिया जाएगा। अब देखिए सितंबर 2021 का डेटा ये आया है। अब अगर आप सितंबर के बाद चार महीने चले, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, तो फिलहाल जनवरी चल रहा है ना, ठीक है, तो जनवरी का तो नहीं आया ना, चार महीने पीछे का आया ना, सितंबर का आया है। तो इसलिए आप समझ गए होंगे सेमी एनुअल बेसिस है ना, यानी कि छः महीने मार्च 2021 का आया था, उसके बाद छः महीने जोड़े सितंबर का आया, लेकिन क्या चार महीने पीछे का। अभी क्या चल रहा है, जनवरी, उससे चार महीने पीछे का। तो ये इस लाइन का मतलब है। दुनिया के सबसे उम्रदराज व्यक्ति का नाम बताइए जिनका हाल ही में निधन हो गया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी है। So world's oldest man Saturnino de la Fuente died recently. इसमें आपके लिए ये इंपॉर्टेंट रहेगा कि ये कहाँ से थे, तो ये स्पेन से थे और वर्ल्ड के ओल्डेस्ट मैन रहे हैं। 112 साल की उम्र में इनका निधन हो गया है, तो ये आप याद रखेंगे स्पेन के थे। Universal accept acceptance steering group के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी है। So Vijay Shekhar Sharma has been roped in as brand ambassador of the Universal Acceptance Steering Group. तो देखिए ग्लोबल इंटरनेट बॉडी ICANN इसके द्वारा सपोर्ट किया जाता है ये यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस स्टीयरिंग ग्रुप। तो इसने पेटीएम फाउंडर विजय शेखर शर्मा को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। आपको जानना चाहिए जो ये यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस स्टीयरिंग ग्रुप है, it works on developing and recommending standards for language script that are not currently used to access the internet. Oxford University Press ने निम्नलिखित में से किस शब्द को children word of the year 2021 घोषित किया है? सही आंसर ऑप्शन बी है। The Oxford University Press has declared anxiety as children's word of the year 2021। तो एंजाइटी जो है ये children's word of the year 21 घोषित किया गया है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस के द्वारा। एंजाइटी का मतलब आप सभी समझते हैं, चिंता, भय, परेशानी, ये सब जो दिमाग में चलता है तो उसको बोलते हैं एंजाइटी।
Superhit video game Call of Duty और कैंडी क्रश के निर्माता एक्टिविजन ब्लिजार्ड को कौन सी कंपनी खरीदेगी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है। So Microsoft would buy Activision, हाँ Activision Blizzard, the maker of super hit video games Call of Duty and Candy Crush. अच्छा, ये तो हो गया कॉर्पोरेशन। यहाँ पर आप देख रहे हैं ना I N C dot Amazon dot com, I N C dot, यहाँ पर भी आप देख रहे हैं अल्फ़ाबेट I N C dot. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है incorporated, Apple incorporated, Alphabet incorporated. तो कंपनी के बाद अगर ये लगता है I N C, इसका मतलब होता है इनकॉर्पोरेटेड। तो माइक्रोसॉफ्ट ने कहा है कि ये एक्टिविजन ब्लिजार्ड इसको जो है एक्वायर करेगी। और आपको बता दें जो Call of Duty, Candy Crush, ये काफ़ी फेमस जो गेम्स हैं, वीडियो गेम्स हैं, इनके निर्माता यही है। और ये डील 68.7 बिलियन डॉलर की होने वाली है। आपको जानना चाहिए माइक्रोसॉफ्ट के चेयरमैन सीईओ सत्य नडेला है, headquarters Washington DC United States में है। और माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर आप सभी जानते हैं बिल गेट्स और पॉल एलन रहे हैं। केंद्रीय पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी ने किस स्थान में प्रसाद परियोजनाओं का उद्घाटन किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है। Union tourism minister G Kishan Reddy inaugurated Prasad projects at Govardhan Mathura. तो देखिए प्रसाद स्कीम के तहत कई सारे इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित प्रोजेक्ट्स को इनोग्रेट किया जाता है। तो अब की बार Union Minister of Tourism Culture and Development of North Eastern Region G Kishan Reddy, इन्होंने गोवर्धन मथुरा के आसपास के इलाकों में कई सारे इंफ्रास्ट्रक्चर संबंधित जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको इनोग्रेट किया है। जैसे जो ये आपका गोवर्धन मथुरा है, यहाँ पर पार्किंग की फैसिलिटीज़ इनोग्रेट की है प्रसाद स्कीम के तहत, ताकि जो पिलग्रिमेज आए, ठीक है, जो श्रद्धालु आए उनको कोई दिक्कत ना हो पार्किंग की। टॉयलेट्स वगैरह यहाँ पर इन्होंने जो है इनोग्रेट किए हैं। साथ ही जो स्टे होता है धर्मशाला टाइप, उनको यहाँ पर इन्होंने इनोग्रेट किया है। आपको जानना चाहिए जो प्रसाद है यानी कि National Mission on Pilgrimage Rejuvenation and Spiritual Heritage Augmentation Drive, ये इसकी फुल फॉर्म है। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, यानी कि फुली फंडेड है सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा, हंड्रेड परसेंट फंडिंग इसकी सेंट्रल गवर्नमेंट करता है। और आपको जानना चाहिए फाइनेंशियल ईयर 2014-15 में इसको लॉन्च किया गया था। मकसद यही है जो भी पिलग्रिमेज साइट है, जो धार्मिक स्थल हैं, आस्था से जुड़े हुए स्थल हैं, उनको फिर से रिजुनेट किया जाए, सभी प्रकार की फैसिलिटीज़ वहाँ पर प्रोवाइड कराई जाएँ, ताकि जो भी यात्रीगण हैं उनको कोई दिक्कत ना हो।
व्हाट्सएप चैटबॉट पर 80 से अधिक नागरिक आधारित सेवाएं देने वाला विश्व का एकमात्र नगर निगम निम्नलिखित में से कौन सा है? सही आंसर ऑप्शन डी है। So Brihan Mumbai Municipal Corporation is the only municipal corporation in the world to have more than 80 citizen based services on WhatsApp chatbot. तो देखिए बृहन मुंबई म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ये पूरे वर्ल्ड में इकलौती ऐसी म्युनिसिपल कॉरपोरेशन बन गया है जो व्हाट्सएप चैट पोस्ट चैटबॉट के जरिए 80 सिटीजन बेस्ड सर्विसेज की जानकारी प्रोवाइड कराता है। तो इसको हाल ही में महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे द्वारा लॉन्च किया गया है। तो ये जो आप ये जो चैट बॉट है व्हाट्सएप नंबर इसका eight triple nine double two eight triple nine है और इसमें 80 से ज़्यादा सर्विसेज के बारे में आप जान सकते हैं, जैसे सिटीजन से संबंधित, टूरिज्म से संबंधित या फिर बिजनेस से संबंधित। भारत ने 2021 में सोने के आयात पर कितना खर्च किया है? सही आंसर ऑप्शन सी है। So India spent 55.7 billion US dollar on gold imports in 2021। तो 2021 में भारत सरकार ने 55.7 बिलियन यूएस डॉलर गोल्ड आयात यानी सोना का जो आयात होता है उस पर खर्च किए हैं। अगर हम वॉल्यूम वाइज बात करें तो 1050 टन 2021 में भारत ने आयात किया है। हाल ही में किस प्रसिद्ध पारिस्थितिक वैज्ञानिक का निधन हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है। So famous ecologist M K Prasad passed away recently. तो इकोलॉजिस्ट थे या फिर आप इन्वायरमेंटलिस्ट कह सकते हैं इनको। एम के प्रसाद 89 की एज में इनका निधन हो गया है। आपको बता दें ये सेव साइलेंट वैली कैंपेन से जुड़े हुए थे और ये केरल शास्त्र साहित्य परिषद इसको भी लीड कर चुके हैं, इसके प्रेसिडेंट रह चुके हैं। हाल ही में एस दोरेराजी, माफ़ कीजिएगा, हाल ही में सैम राजप्पा इनका निधन हो गया है। ये एक उल्लेखनीय क्या थे? सही आंसर ऑप्शन डी है। So recently Sam Rajappa passed away, he was a notable journalist. Hindi translation ignore कीजिएगा, यहीं पर मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। हाल ही में सैम राजप्पा का निधन हो गया है, वे एक उल्लेखनीय क्या थे? तो आंसर होगा ऑप्शन डी। तो देखिए काफ़ी वेटरन जर्नलिस्ट रहे हैं सैम राजप्पा, इनका हाल ही में निधन हो गया है। आपको बता दें कोलकाता बेस्ड न्यूज़पेपर जो है स्टेट्समैन, इसमें इन्होंने काफ़ी लंबे समय तक कार्य किया है। फाइजर के अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी का नाम बताइए जिन्होंने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के विकास के लिए वन मिलियन यूएस डॉलर का जेनेसिस प्राइज जीता है। सही आंसर ऑप्शन सी है। So chairman and chief executive of Pfizer Albert Bourla won 1 million US dollar Genesis Prize for development of COVID-19 vaccine.
तो एल्बर्ट बोर्ला ये क्या है? फाइजर इनकॉर्पोरेटेड, फिर से देखिए I N C dot लग गया है, इनकॉर्पोरेटेड। इसके चेयरमैन एंड चीफ एग्जीक्यूटिव बने हैं, माफ़ कीजिएगा, इसके चेयरमैन एंड चीफ एग्जीक्यूटिव हैं और इन्हें जेनेसिस प्राइज़ दिया गया है। किस लिए? कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के डेवलपमेंट के लिए। आपको जानना चाहिए ये जो पुरस्कार है साल 2014 में इसको बनाया गया था, इसको फाउंड किया गया था और किसके द्वारा दिया जाता है? जेनेसिस प्राइज फाउंडेशन और chairman's office of the Jewish agency, इन दोनों के द्वारा इसको दिया जाता है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने किस देश के साथ advanced light helicopter A L H mark three के उन्नत संस्करण का निर्यात करने के लिए एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन सी है। So Hindustan Aeronautics Limited has signed a contract with Mauritius to export the advanced version of the advanced light helicopter A L H Mark three. तो एच ए एल यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ये A L H Mark three helicopters government of Mauritius को प्रोवाइड कराएगा। आपको बता दें A L H M K three ये एक multi role multi mission versatile helicopter है और 5.5 टन की कैटेगरी में ये आता है। इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च के अनुसार 2022-23 में भारत की अर्थव्यवस्था के कितने प्रतिशत तक बढ़ने की संभावना है? सही आंसर ऑप्शन बी है। As per the India Ratings and Research, India's economy is likely to grow by 7.6% in 2022-23. तो इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च ने ये कहा है कि 2022-23 में भारत की जो इकोनॉमी है 7.6% से ग्रो करेगी। साथ ही उन्होंने कहा है 2022-23 में जो भारत की फिस्कल डेफिसिट है ये 5.8 से 6% के बीच में रहने वाली है। आपको जानना चाहिए इसी महीने की शुरुआत में एनएसओ ने ये कहा था कि 2021-21 2021-22 में भारत की जो जीडीपी है 9.2% रहेगी। सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन खिताब किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर ऑप्शन ए है। So PV Sindhu won Syed Modi international badminton title. जानेंगे इस क्वेश्चन के बारे में। देखिए टू टाइम ओलंपिक मेडलिस्ट है पीवी सिंधु, आप सभी जानते हैं। तो इन्होंने मालविका बंसोद को हराकर विमेन सिंगल टाइटल जीता है Syed Modi international badminton tournament में। आपको जानना चाहिए ये सिंधु का पहला टाइटल नहीं है, सिंधु ने इससे पहले भी टाइटल जीता है 2017 में। तो ओवरऑल ये सिंधु का second Syed Modi international badminton title है। आपको जानना चाहिए इस टूर्नामेंट का जो वेन्यू रहता है ये बाबू बनारसी दास इंडोर स्टेडियम लखनऊ रहता है और इसमें जो मिक्स्ड डबल विनर रहे हैं ये ईशान भटनागर रहे और तनिषा क्रेस्टो रहे। और यदि हम मेंस सिंगल टाइटल की बात करें तो ये मैच नहीं हो पाया, इसको नो मैच डिक्लेयर किया गया क्योंकि वन ऑफ द फाइनलिस्ट, दोनों में से एक फाइनलिस्ट को कोविड के सिम्टम्स थे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
जेरी हेल्म है जेरी हैमलेट को किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश का पहला मिल्क विलेज घोषित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है। So Jerry Hamlet declared as the first village milk village of Jammu and Kashmir. तो देखिए union territory of Jammu and Kashmir, यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन ने कहा है कि हमने रियासी डिस्ट्रिक्ट, जम्मू एंड कश्मीर के रियासी डिस्ट्रिक्ट के जेरी सेटलमेंट, एक तरह का एक विलेज है, ठीक है, तो उसको हमने milk village, first milk village उसको घोषित किया है। तो यहाँ पर सत्तावन से ज़्यादा डेयरी फार्म्स भी सैंक्शन किए गए हैं। तो देखिए इस तरह का विलेज यहाँ पर ज़्यादातर लोगों का जो व्यवसाय है वो मिल्क से संबंधित है, मिल्क निकालना और उसको आगे फिर देना, तो इससे संबंधित है। तो ये एक स्कीम है यहाँ पर, इंटीग्रेटेड डेयरी डेवलपमेंट स्कीम। तो इसके तहत इनको फिर सब्सिडी भी प्रोवाइड कराई जाएगी, जो भी डेयरी वाले हैं उनको सब्सिडी प्रोवाइड कराई जाएगी, कुछ इक्विपमेंट लेने हैं उससे संबंधित। बाकी आपको जानना चाहिए जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा है, कैपिटल जम्मू है विंटर और श्रीनगर समर कैपिटल है। Unity small finance bank limited यानी यूनिटी बैंक के स्वतंत्र अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है। So Vinod Rai has been appointed as independent chairman of Unity Small Finance Bank Limited. देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने विनोद राय, आप सभी ने इनका नाम सुना होगा, ये former comptroller and auditor general हैं, इनको Unity small finance bank limited यानी कि यूनिटी बैंक में इंडिपेंडेंट चेयरमैन पोस्ट के लिए अप्रूव कर दिया है। आपको बता दें जो यूनिटी स्मॉल फाइनेंस बैंक है इसके ओनर सेंट्रम और भारत पे है, और ये जो फील्ड बैंक है Punjab and Maharashtra cooperative bank इसको टेक ओवर करेगा। निम्नलिखित भारतीय क्रिकेटरों में से कौन आईसीसी पुरुषों की वर्ष की टेस्ट टीम में शामिल नहीं है? आर अश्विन, विराट कोहली, ऋषभ पंत या फिर रोहित शर्मा। सही आंसर ऑप्शन बी है। So Virat Kohli is not included in the ICC men's test team of the year. जानेंगे इसके बारे में। देखिए रोहित शर्मा को इसमें ओपनर बनाया गया है इस टीम में, ऋषभ पंत को विकेट कीपर के तौर पर लिया गया है और आर अश्विन को स्पिनर के तौर पर लिया गया है। हम बात कर रहे हैं ICC men's test team of the year की। और बाकी आपको ये जानना चाहिए कि जो वनडे इंटरनेशनल इलेवन जो टीम है इसमें भी कोई भारतीय नहीं है और ये ICC men's test team of the year में तीन भारतीय हैं। अमर जवान ज्योति का उद्घाटन भारत के इतिहास की किस महत्वपूर्ण घटना के उपलक्ष्य में किया गया था? देखिए खूबसूरत ऑप्शन है आपके सामने, 1999 कारगिल कॉन्फ्लिक्ट, 2019 बालाकोट स्ट्राइक्स, 1965 इंडो पाकिस्तान वॉर या फिर 1971 बांग्लादेश लिबरेशन वॉर। तो हमारा आंसर यही है। The Amar Jawan Jyoti was inaugurated to commemorate 1971 Bangladesh liberation war.
जानेंगे इसके बारे में। देखिए, आप सभी जानते हैं कि अमर जवान ज्योति, इसकी जो फ्लेम है इसको नेशनल वॉर मेमोरियल पर जो फ्लेम है इसके साथ मर्ज कर दिया गया है। और ये सेरेमनी जो हुई है ये रही एयर मार्शल बालभद्र राधा कृष्ण, इनकी उपस्थिति में इस सेरेमनी पूरी की गई है। आपको बता दें एयर मार्शल बालभद्र राधा कृष्णा ये chief of integrated defence staff हैं। आपको जानना चाहिए कि जब भारत ने 1971 वॉर के बाद पाकिस्तान, जब 1971 वॉर में पाकिस्तान को हराया, उसके बाद जो भी हमारे जवान थे जिन्होंने अपना सुप्रीम सर्वोच्च बलिदान यहाँ पर दिया, तो उनकी याद में, उनके इस बलिदान को याद करने के लिए तब की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने 26 जनवरी 1972, 26 जनवरी 1972 में अमर जवान ज्योति की आधारशिला रखी थी। और आप जानते हैं फिर नेशनल वॉर मेमोरियल NWM इसको इनोग्रेट किया गया था फरवरी 2019 में जो हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा, और ये भी इंडिया गेट के पास ही है। और इसको बनाया गया है अब तक जितने भी सोल्जर्स हैं जिन्होंने भारत के लिए अपना अपना जीवन बलिदान दिया है, ये उन सभी के लिए है। ठीक है, तो यहाँ पर लगभग 26,000 से ज़्यादा सोल्जर्स के नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं। तो गवर्नमेंट का मत ये है कि जो अमर जवान ज्योति जो है यहाँ पर सोल्जर्स के नाम नहीं है, इसलिए अब इस फ्लेम को जो है हमने ये जो नेशनल वार मेमोरियल है जो 2019 में इनोग्रेट किया गया था इसमें मर्ज कर दिया गया है। और जो ये 1971 वॉर के जो शहीद हैं उनका नाम भी यहीं पर लिखा हुआ है। तो ये बात इन्होंने कही है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती किस रूप में मनाई जाती है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है। The birth anniversary of Netaji Subhash Chandra Bose is being celebrated as Parakram Diwas. तो पराक्रम दिवस के रूप में मनाई जाती है, या आप इसको कहेंगे करेज डे या फिर डे ऑफ वेलोर। आप जानते हैं इंडिया इस साल तेईस जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं बर्थ एनिवर्सरी मनाया है। और आपको बता दें साल 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अनाउंस किया था कि जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस हैं इनकी बर्थ एनिवर्सरी हम पराक्रम दिवस के रूप में मनाएंगे। आप सभी जानते हैं नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे 1897 को कटक, जो कि प्रेजेंट डे उड़ीसा है, यहाँ पर हुआ था। पिता इनके जानकी नाथ बोस थे और माता थी प्रभावती दत्त। हरियाणा और हिमाचल प्रदेश ने किस नदी को पुनर्जीवित करने के लिए हिमाचल प्रदेश में एक बांध के निर्माण के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी रहने वाला है। Haryana and Himachal Pradesh signed a memorandum of understanding for the of dam in Himachal Pradesh to revive Saraswati river.
तो देखिए, सरस्वती रिवर को रिवाइव करने के लिए, पुनः धरातल पर लाने के लिए एक अटेम्प्ट किया जा रहा है, जिसमें हरियाणा और हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने एक एमओयू साइन किया है, यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है, जिसके तहत हिमाचल प्रदेश में जो है ये एक डैम बनाएंगे 77 एकड़ की जगह में। और ये जो डैम बनेगा ये हरियाणा की यमुनानगर डिस्ट्रिक्ट के पास आदि बद्री एरिया है, ठीक है, तो इसके पास में ये बनने वाला है। तो आप इसको आदि बद्री डैम भी बोल सकते हैं। राष्ट्रीय रैंकिंग टूर्नामेंट में खराब प्रदर्शन के कारण खेल मंत्रालय की टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम यानी कि टॉप्स से किसे हटा दिया गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है। So Deepika Kumari was dropped from the sports ministry's target Olympic podium scheme due to their below par performance in the national ranking tournament. जानेंगे इसके बारे में तो देखिए, आप सभी जानते हैं आर्चर है दीपिका कुमारी, ठीक है, और इनके हस्बैंड जो है अतनु दास, दोनों ही आर्चर हैं। इनको स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री की जो टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम है इससे ड्रॉप कर दिया गया है, क्योंकि नेशनल रैंकिंग टूर्नामेंट में इनकी जो परफॉर्मेंस है ये बिलो पार रही है, यानी कि एक लाइन होती है ना कि हाँ इससे नीचे नहीं जानी चाहिए, उससे नीचे इनकी जो है परफॉर्मेंस चली गई है, मतलब एवरेज से भी नीचे इनकी परफॉर्मेंस चली गई है। आपको जानना चाहिए टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम, जिसे आप टॉप्स TOPS भी बोलते हैं, इसको सितंबर 2014 में ministry of youth affairs and sports द्वारा लॉन्च किया गया था। इसके तहत जो हमारे स्पोर्ट्स पर्सन्स हैं उनको ओलंपिक और पैरालंपिक्स के लिए सहायता दी जाती है और पचास हज़ार रुपये तक की उनको एक मंथली जो है स्टाइपेंड भी दिया जाता है, ताकि वो जो है इसको अपनी तैयारी पर खर्च कर सकें। साथ ही इनको कोच की फैसिलिटी प्रोवाइड कराई जाती है और फॉरेन ट्रेनिंग इनको दी जाती है और कई तरह की हेल्प यहाँ पर प्रोवाइड कराई जाती है। तो इनको जो है मेडल विनर बनाने की जो है यहाँ पर प्रयास है इस स्कीम के तहत, ताकि ओलंपिक में जो है ये पोडियम पर खड़े हो सकें। पोडियम पर खड़ा कब होता है कोई? जब वो कोई मेडल जीतता है। बाकी आपको जानना चाहिए इस स्कीम में फ़िलहाल 104 टॉप्स कोर ग्रुप एथलीट्स शामिल हैं और दो सौ उनहत्तर two sixty nine TOPS development group athletes यहाँ पर शामिल हैं। और हाल ही में हमने देखा कि फ़िलहाल जो है 10 और एथलीट्स को टॉप्स स्कीम में शामिल किया गया है। किस कंपनी ने यूरोप स्थित कॉमटेक कंपनी आईटी में हंड्रेड प्रतिशत हंड्रेड परसेंट हिस्सेदारी के अधिग्रहण की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है। So Tech Mahindra has announced acquisition of 100% stake in Europe based Comtech Co IT CTC।
तो देखिए आईटी कंपनी है टेक महिंद्रा, आप सभी जानते हैं। इसने कहा है कि हमने यूरोप बेस्ड कॉमटेक को आईटी यानी सीटीसी इस कंपनी में जो है 100% स्टेक लिए है। साथ ही इन्होंने ये भी कहा है कि हमने 25% स्टेक जो है दो अल, दो और आईटी प्लेटफॉर्म्स में लिए हैं। तो टोटल अमाउंट जो इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है ये 330 मिलियन यूरो का किया है। तो जानेंगे कैसे किया है। तो देखिए इन्होंने जो कॉमटेक को आईटी है इसमें 310 मिलियन यूरोस का इन्वेस्टमेंट किया है और अब जो बचे 20 मिलियन यूरो उनको इन्होंने इन्वेस्ट किया है एस डब्ल्यू एफ टी और सुरांस प्लेटफॉर्म, ये जो आईटी कंपनी है इनमें। बाकी आपको जानना चाहिए हाल ही में ये 1 जनवरी 2022 का Current Affairs है कि टेक महिंद्रा ने हाल ही में यूएस आईटी कंपनी है एलिस, इसमें भी जो है इसको बाय किया है 125 मिलियन यूएस डॉलर में। ये हमने MCQ फॉर्मेट में भी देखा था, आपके रिवीजन पर्पस के लिए यहाँ पर बताया गया है। सिक्स जी में डिजिटल अवसरों का पता लगाने के लिए किस देश के ओउलू विश्वविद्यालय और जियो एस्टोनिया ने सहयोग किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है। So Finland's University of Oulu and Geo Estonia collaborated to explore digital opportunities in 6G। तो सिक्स जी का जो दायरा है उसको एक्सपेंड करने के लिए, उसकी अपॉर्चुनिटीज़ को तलाशने के लिए फिनलैंड की University of Oulu and Geo Estonia, इन दोनों ने ही एक एमओयू साइन किया है। रिन्यू पावर ने किस कंपनी के साथ एक नई इकाई बनाने के लिए एक संयुक्त उद्यम यानी जॉइंट वेंचर का गठन किया जो भारत में ऊर्जा भंडारण समाधान प्राप्त प्रदान करेगी? सही आंसर है option C. So ReNew Power has formed a joint venture with Fluence to form a new entity which will provide energy storage solutions in India. तो एनर्जी स्टोरेज सॉल्यूशंस प्रोवाइड कराने के लिए रिन्यू पावर ने एक जॉइंट वेंचर साइन किया, यूएस हेडक्वार्टर कंपनी है फ्लुएंस, इसके साथ। तो 50-50 पार्टनरशिप का ये जॉइंट वेंचर रहने वाला है। अंकटेड के अनुसार 2021 में भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश प्रवाह कितने प्रतिशत कम था? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है। As per the UNCTAD, foreign direct investment flows to India in 2021 were 26% lower. तो देखिए जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट रहा है भारत में ये 2021 में 26% कम रहा है यदि हम प्रीवियस ईयर यानी कि 2020 की बात करें। तो ऐसा कहा है United Nations Conference on Trade and Development यानी अंकटेड के इन्वेस्टमेंट ट्रेड्स मॉनिटर इस डेटा ने। आपको जानना चाहिए 2020 में जो भारत को एफडीआई प्राप्त हुआ था वो 64 बिलियन यूएस डॉलर का था, जो कि 2019 से 27% ज़्यादा था। साथ ही इस रिपोर्ट में ये बताया गया है कि जो डेवलप्ड इकोनॉमीज हैं जैसे यूएस की इकोनॉमी है तो सबसे ज़्यादा राइज यहाँ पर देखा गया है यदि हम एफडीआई इन्वेस्टमेंट की बात करें तो 777 बिलियन यूएस डॉलर की एफडीआई जो है डेवलप्ड इकोनॉमीज में गई है।
रक्षा कंपनी साब ने भारत से 84 एंटी आर्मर हथियार अनुबंध प्राप्त किया है। आपको बताना है साब किस देश की कंपनी है। ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है। So defence company Saab won 84 anti armour weapon contract from India. Saab is based Saab is based out of Sweden. देखिए आपको जानना चाहिए स्वीडिश डिफेंस कंपनी है साब। तो इसका जो 84 एंटी आर्मर वेपन है ये भारतीय आर्मी और इंडियन एयरफोर्स के लिए खरीदा जाएगा। तो एक यहाँ पर एमओयू साइन हो चुका है। Indian tech startup ecosystem year of the titans के अध्ययन में बताया गया है कि भारत ने 2021 में 2250 से अधिक स्टार्टअप जोड़े हैं। आपको बताना है ये जो रिपोर्ट है, जो ये रिपोर्ट है Indian tech startup ecosystem year of the titans, ये किसके द्वारा तैयार की गई है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है। A study Indian tech startup ecosystem year of the titans has reported that India added over uh, 2000, uh, 20, uh, 2250 startups in 2021. This report is prepared by NASSCOM and Zinnov. जानते हैं इसके बारे में। देखिए इसमें ये बताया गया है कि जो स्टार्टअप्स ने जो पैसा जो रेस किया है वो 24.1 बिलियन यूएस डॉलर 2021 में जो है रेस किया है, जो कि कोविड नाइन्टीन से पहले का जो पीरियड है उससे दो गुना ज़्यादा है। तो ये स्टडी बताई है नास्कॉम एंड जीनो, इनके द्वारा एक स्टडी की गई है, उसमें ये बताया गया है। नाम मैंने आपको बता ही दिया है। साथ ही इन्होंने ये कहा है कि भारत में जो है 2250 स्टार्टअप भारत ने ऐड किए हैं, ठीक है, कोविड से आ, मतलब कोविड के बाद से। निम्नलिखित में से किसने भारत के अनुसंधान एवं विकास कर्मचारियों की कौशल वृद्धि के लिए बिट्स पिलानी के साथ भागीदारी की है? सही आंसर ऑप्शन डी है। So Oppo India has partnered with BITS Pilani for skill enhancement of India research and development employees. ठीक है, तो इसमें इतना ही जानना है हमको केवल ओप्पो इंडिया ने बिट्स पिलानी के साथ एग्रीमेंट किया है, किस लिए? जो इसके आर एन डी इंजीनियर्स हैं उनको स्किल्स प्रोवाइड कराने के लिए। भारत ने तत्काल ईंधन आयात के लिए किस देश को 500 मिलियन यूएस डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट प्रदान किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है। So India extended a 500 million US dollar line of credit to Sri Lanka for urgent fuel imports. आप सभी जानते हैं श्रीलंका के जो है हालात सही नहीं है, ठीक है, दिवालिया होने की कगार पर है और इसलिए श्रीलंका को भारत यहाँ पर सहायता पर प्रोवाइड करा रहा है। तो 500 मिलियन यूएस डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट यहाँ पर श्रीलंका को दी है ताकि ये जो फ्यूल है उसका आयात कर सके, क्योंकि फ्यूल की भी यहाँ पर कमी है, फ्यूल नहीं है यहाँ पर, तो इस पैसे से आयात कर सके। और इससे पहले हमने देखा था कि 900 मिलियन यूएस डॉलर का सहायता भी श्रीलंका को भारत ने प्रोवाइड कराई थी, वो हमने MCQ फॉर्मेट में जाना था।
किस कंपनी ने अपने प्रमुख स्टार्टअप त्वरक कार्यक्रम लीप का विस्तार करने की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है। So Flipkart announced to expand its flagship startup accelerator program Leap. तो एक बात तो आपको यहाँ से जानने के लिए मिल गई कि लीप किसका एक्सेलरेटर प्रोग्राम है, फ्लिपकार्ट का। मैंने आपको कई बार बताया कि एक्सेलरेटर का मतलब क्या होता है, जैसे कोई स्टार्टअप है, ठीक है, तो उसको एक्सेलरेटर करना, एक्सेलरेट का मतलब होता है और तेजी प्रोवाइड करना। इनक्यूबेटर और एक्सेलरेटर ये एक जैसे ही आप समझ सकते हैं। मैंने आपको एक दिन काफ़ी डीपली अंतर बताया था दोनों में, ठीक है। तो कोई स्टार्टअप है, किस तरह से वो ग्रो करे, इसका काम करता है एक्सेलरेटर। एक्सेलरेटर एक कंपनी समझ सकते हैं जिसमें कई सारे लोग हैं, वो किसी स्टार्टअप वो बताते हैं आप ऐसे ऐसे कीजिए और आप जो है ऊंचाइयों पर पहुंच जाएंगे। ये ये आपको टेक्निकल हम हेल्प आपको प्रोवाइड करा देते हैं, मैनेजमेंट आपको कैसे करना है ये सब प्रोवाइड कराते हैं, उसको बोलते हैं एक्सेलरेटर, यानी कि एक तरह का ग्रुप, एक्सपर्ट का ग्रुप। तो देखिए फ्लिपकार्ट का जो ये एक्सेलरेटर प्रोग्राम है लीप, जिसमें स्टार्टअप की हेल्प करता है, तो इसको और एक्सपांड करना चाहता है। तो अब न, दो नए प्रोग्राम इसने इसमें जोड़े हैं। एक तो है फ्लिपकार्ट लीप अहेड यानी एफ एल ए, दूसरा है Flipkart Leap Innovation Network F L I N. 24 जनवरी को मनाए जाने वाला अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस का विषय क्या रहा है? ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर ऑप्शन डी है। So changing course transforming education is the theme for International Day for Education celebrated on January twenty fourth. आपको जानना चाहिए 3 दिसंबर 2018, दिसंबर थर्ड 2018 को यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने एक रेजोल्यूशन एडॉप्ट किया जिसके तहत इन्होंने कहा कि 24 जनवरी को इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन मनाया जाएगा और इस साल इसका थीम रहेगा changing course transforming education. Netaji Anusandhan bureau द्वारा नेताजी पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है। So Shinzo Abe was conferred the Netaji Award 2022 by Netaji Research Bureau. देखिए आप सभी जानते हैं शिंजो आबे ये फॉर्मर जापानीज प्राइम मिनिस्टर हैं। इनको नेताजी रिसर्च ब्यूरो द्वारा नेताजी अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है और इनके बिहाफ में जो कोलकाता में कौंसुल जनरल ऑफ जापान है नाकामुरा युकाता, इन्होंने ये पुरस्कार प्राप्त किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस स्थान पर स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस की होलोग्राम प्रतिमा का अनावरण किया है? ऑप्शंस देखेंगे India Gate, Howrah Bridge, Gateway of India या फिर विक्टोरिया मेमोरियल। सही आंसर रहेगा option A. So Prime Minister Narendra Modi unveiled a hologram statue of freedom fighter Netaji Subhash Chandra Bose at India Gate. तो ये स्टैचू आप देख सकते हैं।
जानेंगे इसके बारे में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंडिया गेट न्यू दिल्ली में एक होलोग्राम स्टैचू अनवेल किया है। किसका? फ्रीडम फाइटर नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी का। आपको बता दें इस जगह पर जहां पर ये इन्होंने होलोग्राम स्टैचू अनवेल किया है, यहाँ पर एक ग्रेनाइट का स्टैचू बनना है। तो जब तक वो ग्रेनाइट का स्टैचू नहीं बन जाता तब तक ये होलोग्राम स्टैचू ही यहाँ पर स्थापित रहेगा। और ये सब किया गया है नेताजी की वन ट्वेंटी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी के उपलक्ष्य में। आपको बता दें होलोग्राम का मतलब क्या होता है। होलोग्राम का मतलब, होलोग्राम स्टैचू का मतलब होता है एक थ्री डी स्ट्रक्चर आप कह सकते हैं, ठीक है। तो कोई इसमें जो है लेज़र की सहायता से एक स्ट्रक्चर बना दिया जाता है और एक बहुत पतली सी फिल्म होती है जिस पर ये लेजर्स पड़ रही होती हैं, वो हम लोग दर्शकों को नहीं दिखेंगी। इसमें बहुत बहुत ही ज़्यादा पतली फिल्म होती है वो, ठीक है, और उसको शायद होलोग्राफिक स्क्रीन बोलते हैं। तो उस पर ये लेजर सब पड़ती हैं, तो आप जिस भी एंगल से दिखोगे उसी तरह की वो मूर्ति आपको दिखाई देगी। तो उसको बोलते हैं होलोग्राम स्टैचू। तो लेज़र्स की सहायता से इसको यूज़ किया जाता है। तो प्रोजेक्टर होता है, प्रोजेक्ट की प्रोजेक्टर की भी इसमें जो है सहायता ली जाती है। बाकी आपको जानना चाहिए जो होलोग्राम स्टैचू है ट्वेंटी एट फीट हाई है और सिक्स फीट वाइड है और इतना ही स्टैचू भी रहने वाला है। इसके बदले स्टैचू फिर जब बन जाएगा तो इसको हटा देंगे, ये जो लेज़र है इसको बंद कर देंगे और इसके बदले जो आपका स्टैचू है वो आपको दिखाई देगा। आपको बता दें जो ये ग्रेनाइट का स्टैचू है ये किसके द्वारा बनाया जाएगा, तो ये National Gallery of Modern Art के डायरेक्टर जनरल हैं अद्वैत गडनायक, इनके द्वारा इसको बनाया जाएगा। ये उड़ीसा के हैं। और आपको जानना चाहिए जो ये स्टैचू बनाने में जो ब्लैक ग्रेनाइट स्टोन यूज़ होगा इसको तेलंगाना से लाया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश में सोशल हाउसिंग यूनिट्स प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी है। So Prime Minister Narendra Modi inaugurated the social housing units project in Mauritius. जानेंगे इस क्वेश्चन के बारे में। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और मॉरिशस के जो प्राइम मिनिस्टर हैं मिस्टर प्रविंद कुमार जुगनाथ, इन दोनों ने ही मॉरिशस में सोशल हाउसिंग यूनिट्स प्रोजेक्ट को इनोग्रेट किया है। इसी के साथ साथ दो और प्रोजेक्ट्स की आधारशिला रखी गई है। एक तो है construction of a state of the art civil service college और दूसरा है eight megawatt solar photovoltaic farm. कई बार आप पढ़ते हैं state of the art, state of the art का मतलब होता है लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ। कोई भी क्षेत्र है उसमें जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आई हुई है, यदि आप उस लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ कोई चीज़ बनाते हैं, किसी चीज़ को मैन्युफैक्चर करते हैं या डेवलप करते हैं, तब आप बोलते हैं कि state of the art material है।
2021 की आईसीसी महिला क्रिकेट क्रिकेटर किसे नामित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर रहेगा option D. So Smriti Mandhana has been named the ICC women's cricketer of 2021। आप सभी जानते हैं इंडिया की ओपनिंग बैट्समैन है महिला क्रिकेट टीम में स्मृति मंधाना। इनको ICC women's cricketer of the twenty cricketer of 2021 घोषित किया गया है और इस ट्रॉफी का नाम है रेशल हेहो फ्लिंट ट्रॉफी। आपको बता दें कि Smriti Mandhana ICC women's T twenty team of the year में भी शामिल रही हैं। ये जो अवार्ड है साल 2006 में इंस्टीट्यूट किया गया था, किसके नाम पर? रेशल हेहो फ्लिंट के नाम पर, जो कि former England women's test cricketer and administrator रही हैं। आपको जानना चाहिए यदि हम ICC women's ODI cricketer of the year की बात करें तो साउथ अफ्रीका की बैट्समैन लिसेल ली, इनको इस अवार्ड के लिए चुना गया है। साथ ही यदि हम ICC women's T twenty player of the year की बात करें तो ये अवार्ड गया है इंग्लैंड के ओपनर टैमी बेमोंट को। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत का पहला संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूएनडीपी युवा जलवायु चैंपियन कौन बन गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन बी है। So Prajakta Koli has become India's first UN development programme youth climate champion. देखिए आप सभी जानते हैं प्राजक्ता कोली कंटेंट क्रिएटर हैं और ज़्यादातर आप यूट्यूब पर आप आपने इनको देखा होगा, वेब सीरीज़ में देखा होगा। तो ये इंडिया की first UN development programme UNDP youth climate champion बन गई हैं, जिसके तहत ये मेंटल हेल्थ, वीमेंस राइट्स और गर्ल चाइल्ड एजुकेशन के विषयों पर लोगों को सोसाइटी में जो है जागरूक करेंगी, कैंपेन में पार्टिसिपेट करेंगी। आपको जानना चाहिए यूएनडीपी की स्थापना 22 नवंबर 1965 को हुई थी, 22 नवंबर 1965 को। Headquarters New York City United States में और इसके हेड हैं आशिम स्टेनर। कोकबोरोक दिवस भारत के किस राज्य में मनाए जाने वाला त्यौहार है? सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी रहेगा। Kokborok day is a festival celebrated in Indian state of Tripura. देखिए कोकबोरोक डे, जिसे आप त्रिपुरी लैंग्वेज डे भी बोलते हैं, तो ये एक फेस्टिवल है जो त्रिपुरा में मनाया जाता है। आपको जानना चाहिए हर साल 19 जनवरी को ये मनाया जाता है और इस बार 19 जनवरी 2022 को इसका 44वां संस्करण मनाया गया है। आपको जानना चाहिए कोकबोरोक लैंग्वेज ये त्रिपुरा की ऑफिशियल लैंग्वेज है और जो भी लोग कोकबोरोक बोलते हैं उन्हें त्रिपुरी कम्युनिटी बोला जाता है। बाकी आप जानते हैं त्रिपुरा की कैपिटल अगरतला है, गवर्नर सत्यदेव नारायण आर्य हैं, चीफ मिनिस्टर बिप्लव कुमार देव हैं।
सुभाष भौमिक, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस खेल से जुड़े हुए थे? ऑप्शन है आपके पास हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल या फिर टेबल टेनिस। सही आंसर ऑप्शन सी है। Subhash Bhowmick who passed away recently played football. देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। सुभाष भौमिक ये 1970 में एशियन गेम्स में जो हमारी भारतीय टीम ने, फुटबॉल टीम ने ब्रॉन्ज मेडल जीता था, उसमें ये मेंबर रहे और इनका हाल ही में निधन हो गया। आपको बता दें इन्होंने ईस्ट बंगाल के साथ साथ मोहन बागान, इन दोनों ही क्रिकेट क्लब को रिप्रेजेंट किया, फुटबॉल क्लब को रिप्रेजेंट किया है। साथ ही इन्होंने मेरडेका टूर्नामेंट और पेस्टा सुकान कप में भी भारत को रिप्रेजेंट किया है। मरियनबेड ओपन 2022 शतरंज टूर्नामेंट किसने जीता? सही आंसर ऑप्शन सी है। So M R Lalit Babu won the Marienbad Open 2022 chess tournament. तो एक तो आपको यहाँ से ये जान लेना चाहिए कि एम आर ललित बाबू अगर पूछा जाए किस खेल से संबंधित है, किस गेम से संबंधित है, तो आंसर उसमें चेस रहेगा। तो चेक रिपब्लिक में ये टूर्नामेंट हुआ है, उसमें इन्होंने जो है विक्टोरियस ये साबित हुए हैं, ठीक है, जीत चुके हैं। और हाल ही में हमने देखा था इसे, ये जनवरी 9 2022 की ये न्यूज़ है, यानी कि इसी साल की है और इसी महीने की है। हमने देखा था कि ललित बाबू ने वैरगनी कप भी जीता है। तो ये दोनों ही न्यूज़ आप याद रखेंगे। भिक्षु से शांति कार्यकर्ता बने थिच नहत हान, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस देश के थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके लिए। Thich Nhat Hanh, the monk turned peace activist who died recently, belong to Vietnam. देखिए वियतनामीज जैन मास्टर रहे हैं, यानी जैन बुद्धिज्म के फॉलोवर रहे हैं, उनके बारे में शिक्षा दी है। ये हैं थिच नहात हान। तो स्पिरिचुअल लीडर रहे, ऑथर रहे, पोएट रहे, पीस एक्टिविस्ट रहे। इनका हाल में पिचानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। कई सारी बुक्स इन्होंने लिखी हैं, इनके विचार आप पढ़ेंगे तो काफ़ी अच्छे विचार हैं, ठीक है। और 1926 में, 1926 में इन, इनका जन्म हुआ था। नाम है इनका न्यूगेन जुआन बाओ। तो ये वियतनाम से हैं, ये आप याद रखेंगे। बाकी आपको जानना चाहिए वियतनाम की कैपिटल हनोई है, करेंसी है वियतनामीज डोंग। यहाँ के जनरल सेक्रेटरी न्यूगेन फू थ्रोंग है, प्रेसिडेंट है न्यूगेन जुआन फुक और प्राइम मिनिस्टर हैं फाम मिन चिन। तुहिन सिन्हा ने निम्नलिखित में से किसके साथ the legend of Birsa Munda नामक पुस्तक का सहलेखन किया है? ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर ऑप्शन सी है। So Tuhin Sinha co-authored a book titled The Legend of Birsa Munda with Ankita Verma. तो महाराष्ट्र गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी ने एक बुक रिलीज की है जिसका नाम है the legends of Birsa Munda और इसको ऑथर किया है, इसको लिखा है तुहिन ए सिन्हा ने और अंकिता वर्मा ने।
आपको जानना चाहिए बिरसा मुंडा को धरती अब्बा भी बोलते हैं। राष्ट्रीय बालिका दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा। So national girl child day observe on January 24। तो नेशनल गर्ल चाइल्ड ये 24 जनवरी को हर साल मनाया जाता है। आपको जानना चाहिए साल 2008 में 2008 में ministry of women and child development द्वारा ये दिन मनाए जाने की शुरुआत की गई थी, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे। कृषि मंत्रालय कृषि संस्थान को ड्रोन खरीद के लिए कितने रुपए तक का अनुदान प्रदान कराएगी? सही आंसर ऑप्शन ए है। Agriculture ministry to provide grant up to rupees ten lakh to agriculture institutes for purchase of drones. देखिए एग्रीकल्चर सेक्टर में ड्रोन्स टेक्नोलॉजी जो है उसका सही उपयोग हो सके, कई काम सरल हो सके, इसे union ministry of agriculture and farmer welfares इन्होंने कुछ गाइडलाइंस जारी की हैं। तो गाइडलाइंस का है sub mission on agriculture mechanisation. तो ये गाइडलाइंस हैं। इसमें उन्होंने ये बताया कि जो भी एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट्स हैं तो उनको हम जो है एग्रीकल्चर ड्रोन्स के लिए हंड्रेड परसेंट की फंडिंग करेंगे या फिर टेन लाख रुपीस तक का हम उसमें फंड आपको प्रोवाइड करेंगे। दोनों में से जो भी कम होगा वो हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। International association of working women award किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है। So Sushmita Sen won the international association of working women award. तो बॉलीवुड एक्ट्रेस और फॉर्मर मिस यूनिवर्स सुष्मिता सेन, इन्होंने international association of working women award जीता है। किस लिए? जो इनकी आर्या टू ये टीवी सीरीज सीरीज आई है इसमें अपनी परफॉर्मेंस के लिए, और ये अवार्ड इनको प्रेजेंट किया गया है DC South Asian film festival के द्वारा। पनामा में खोजी गई रेन फ्रॉग की नई प्रजाति का नाम निम्नलिखित में से किसके नाम पर रखा गया है? Donald Trump, Barack Obama, Narendra Modi या फिर ग्रेटा थुनबर्ग। सही आंसर ऑप्शन डी है। New species of rain frog discovered in Panama named after Greta Thunberg. तो देखिए एक नई स्पीसीज रेन फ्रॉग रेन फ्रॉग की पाई गई है पनामा के जंगलों में, और इसका नाम स्वीडन की जो एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट है ग्रेटा थुनबर्ग, इनके नाम पर रखा गया है। तो नाम इसका रखा गया है प्रिस्टिमेंटिस ग्रेटा थुनबर्ग या ग्रेटा थुनबर्ग रेन फ्रॉग। भारत की पहली अत्याधुनिक पैरा बैडमिंटन अकेडमी किस शहर में स्थापित की गई है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन बी है। India's first state of the art para badminton academy has been set up in Lucknow. देखिए स्टेट ऑफ द आर्ट फिर से आ गया ना, मैंने आपको बताया लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, यानी कि इस एकेडमी में पैरा बैडमिंटन के लिए जो भी पैरा बैडमिंटन खेल के लिए जो भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है उसका पूरा उपयोग किया गया होगा। जैसे आप देखते हैं कोई डेंटिस्ट है तो यदि आप किसी कस्बे में चले जाएं तो वहाँ के डेंटिस्ट के पास इतनी टेक्नोलॉजी नहीं होती है ना, अलग अलग तरह से एक्सरे ये सब टेक्नोलॉजी नहीं होती, तो उसके पास इतनी टेक्नोलॉजी नहीं है। लेकिन अगर आप किसी महानगर में चले जाएं, वहाँ के डेंटिस्ट को आप देखेंगे तो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ वो इलाज करते हैं दांतों का, तो उसको बोलते हैं state of the art technology. वे कहेंगे कि हमारे यहाँ state of the art technology है दांतों की, दांतों को सही करने के लिए। I hope आप इस एग्जाम्पल से समझ गए होंगे। तो देखिए 2024 पैरालंपिक्स में भारत ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मेडल जीत सके, इसलिए भारत की पहली state of the art high performance para badminton academy Lucknow में ओपन हुई है। और किसके द्वारा लॉन्च की गई है? द्रोणाचार्य अवार्डी और head national coach of Indian para badminton team Gaurav Khanna के द्वारा। किसके साथ मिलकर? एईएस फेडरल लाइफ इंश्योरेंस के साथ मिलकर। <coughs> माफ़ कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस राज्य सरकार ने भारत का पहला AVGC centre of excellence launch किया है? ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर ऑप्शन बी है। So Karnataka launched India's first AVGC centre of excellence. तो कर्नाटक स्टेट गवर्नमेंट ने AVGC सेंटर ऑफ एक्सीलेंस इसको लॉन्च किया है। AVGC इसका मतलब है animation, visual effects, gaming and comics. आपको जानना चाहिए साल 2012 में कर्नाटक पहला स्टेट बना जिसने AVGC पॉलिसी लाई थी और अब इसने यहाँ पर एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस भी खोल दिया है। बाकी आपको जानना चाहिए कर्नाटक की अगर बात करें तो गवर्नर थावरचंद गहलोत हैं, चीफ मिनिस्टर बसवराज बोमाई है, कैपिटल बेंगलुरु है। और हाल ही में हमने पढ़ा था कि कर्नाटक गवर्नमेंट ने एक LOU साइन किया है UNDP के साथ, किस लिए? To improve employment opportunities for youth. Bharat और किस देश ने दोनों देशों के बीच राजनयिक संबंधों की स्थापना की 30वीं वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए एक स्मारक लोगो लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए है। So India and Israel launched a commemorative logo to mark thirtieth anniversary of the establishment of diplomatic ties between the two countries. देखिए आप सभी जानते हैं इंडिया और इसराइल के संबंध काफ़ी अच्छे हैं और इन दोनों के बीच डिप्लोमेटिक रिलेशंस को अब थर्टी ईयर्स हो गए हैं, तो ये थर्टीथ एनिवर्सरी मना रहे हैं इस जनवरी में। आपको जानना चाहिए 29 जनवरी 1992 में इंडिया और इसराइल के बीच में डिप्लोमेटिक संबंध स्थापित हुए थे और इस मौके पर इन दोनों ही देशों ने एक लोगो लॉन्च किया है। उस लोगो में क्या क्या है? एक तो है स्टार ऑफ डेविड और दूसरा है अशोक चक्र। आपको जानना चाहिए स्टार ऑफ डेविड ये इसराइल का जो फ्लैग है उसमें आता है और अशोक चक्र आप जानते हैं हमारे भारतीय फ्लैग में आता है, इसको बोलते हैं स्टार ऑफ डेविड। और ये लोगो इन्होंने लॉन्च किया है। तो इसमें थर्टी भी आप देख रहे होंगे, थर्टी भी लिखा है, यानी कि तीस साल पूरे हो गए हैं इंडिया इसराइल रिलेशनशिप को। बाकी आपको जानना चाहिए जो इसराइल के एम्बेसडर हैं इंडिया में, इनका नाम है नाओर गिलोनाथ, और जो इंडिया के एम्बेसडर हैं इसराइल में ये है संजीव सिंगला।
चलिए आगे बढ़ते हैं। बाघ संरक्षण पर चौथा एशिया मंत्री स्तरीय सम्मेलन किस देश ने आयोजित किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी रहने वाला है। Malaysia organised the fourth Asia ministerial conference on tiger conservation. देखिए, आपको जानना चाहिए भारत के जो minister for environment, forest and climate change है भूपेंद्र यादव, इन्होंने fourth Asia ministerial conference on tiger conservation इसको एड्रेस किया है, संबोधित किया है। साथ ही इन्होंने government of Malaysia and global tiger forum यानी जीटीएफ, इन दोनों को ही कॉन्ग्रेचुलेट किया है कि आपने fourth Asia ministerial conference on tiger conservation इसका आयोजन किया। आपको यहाँ पर जानना चाहिए जो ग्लोबल टाइगर फोरम है इसकी एस्टेब्लिशमेंट 1994 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। साथ ही आपको जानना चाहिए ग्लोबल टाइगर डे ये ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई को मनाया जाता है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए 13 टाइगर रेंज कंट्रीज कौन कौन सी हैं? India, Bangladesh, Bhutan, Cambodia, China, Indonesia, Laos, PDR, People's Democratic Republic, Malaysia, Myanmar, Nepal, Russia, Thailand and Vietnam. चलिए आगे बढ़ेंगे। ईवाई संयुक्त रिपोर्ट के अनुसार भारतीय डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को 2025 तक कितने बिलियन डॉलर तक के निवेश की आवश्यकता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर ऑप्शन सी है। As per the EY joint report, Indian digital infrastructure needs investment of up to 23 billion US dollar by 2025। देखिए, ईवाई ने एक रिपोर्ट लॉन्च की है, किसके साथ मिलकर? Digital infrastructure providers association DIPA के साथ मिलकर। इन्होंने ये कहा है कि भारत को यदि डिजिटल सर्विसेज को बढ़ाना है, इसके लिए डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर को 23 बिलियन यूएस डॉलर की जरूरत पड़ेगी 2025 तक। और साथ ही इन्होंने ये भी कहा है कि जो भारत का ई कॉमर्स मार्केट रहेगा ये 200 बिलियन यूएस डॉलर को टच जल्द ही करेगा और जो एजुकेशन टेक्नोलॉजी संबंधित मार्केट है ये 12 बिलियन यूएस डॉलर को टच करेगा। बाकी इन्होंने कहा है कि आगे आने वाले टाइम में जल्द ही 330 मिलियन पीपल 5G use करते नजर आएंगे। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2022 जो कि 25 जनवरी को मनाया गया, इसका विषय क्या रहा, इसका थीम क्या रहा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा। So making elections inclusive, accessible and participative is the theme for national voters day 2022। देखिए, आपको जानना चाहिए बारहवां नेशनल वोटर्स डे ये 25 जनवरी 2022 को मनाया गया है। हर साल 25 जनवरी को हम नेशनल वोटर्स डे मनाते हैं और इस बार 2022 में इसका थीम रहा है making elections inclusive, accessible and participative. आपको जानना चाहिए साल 2011 से 25 जनवरी को नेशनल वोटर्स डे मनाते आ रहे हैं। क्यों 25 जनवरी को मनाते आ रहे हैं? क्योंकि 25 जनवरी 1950, 25 जनवरी 1950 को election of election commission of India की स्थापना हुई थी।
एस बालचंद्रन को किस कैरिबियाई द्वीप राष्ट्र में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? सही आंसर ऑप्शन बी है। S Balachandran has been appointed as the next high commissioner of India to Saint Lucia. तो सेंट लूसिया में भारत के नेक्स्ट हाई कमिश्नर होंगे एस बालाचंद्रन। आपको जानना चाहिए सेंट लूसिया की कैपिटल कास्ट्रीज है, करेंसी है ईस्टर्न कैरिबियन डॉलर। सरकार ने बीटिंग रिट्रीट समारोह के लिए ईसाई धुन अबाइड विद मी को किस देशभक्ति गीत से बदल दिया है? ऑप्शन है आपके पास तेरी मिट्टी, रंग दे बसंती, माँ तुझे सलाम या फिर ए मेरे वतन के लोगों। काफ़ी प्यारा क्वेश्चन है और सही आंसर आपके लिए यहाँ पर ऑप्शन डी रहेगा। The government have has replaced Christian hymn abide with me with ऐ मेरे वतन के लोगों for the beating retreat ceremony. माफ़ कीजिएगा। तो देखिए इस साल की जो बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी होने वाली है इसमें गवर्नमेंट ने क्रिश्चियन हिम जिसके बोल हैं आपके अबाइड विद मी, इसको जो हमारा पैट्रियोटिक सॉन्ग है ए मेरे वतन के लोगों, इससे रिप्लेस कर दिया है। आप सभी जानते हैं उन्नीस सौ बासठ में इंडो चाइना वॉर के दौरान ये वाला गीत कवि प्रदीप द्वारा लिखा गया था और इसको इसको कंपोज किया था सी रामचंद्र ने और इसको गाया था सिंगर लता मंगेशकर ने। बाकी आपको जानना चाहिए जो अबाइड विद मी है ये Scottish Anglican poet and hymnologist Henry Francis Lyte द्वारा 1847 में इसको लिखा गया था और साल 1950 से ही ये जो है बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी का हिस्सा रहा है। तो याद रखेंगे अबाइड विद मी। बाकी आपको जानना चाहिए बीटिंग रिट्रीट के बारे में, तो ये हर साल इवनिंग में उनतीस जनवरी की इवनिंग में विजय चौक में परफॉर्म किया जाता है और इसी के साथ जो रिपब्लिक डे सेलिब्रेशंस होते हैं इसकी एंडिंग जो है हो जाती है। यानी कि जो रिपब्लिक डे का पूरा सेलिब्रेशन है तो वो कब खत्म होता है, इस बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी के साथ। तो इसमें ये अबाइड विद मी ये धुन जो है इसमें गाई जाती है। तो अब इसके बदले ए मेरे वतन के लोगों को जो है अब चुना गया है। कारण कहना है कि इसमें ज़्यादा हमें जो है पैट्रियोटिक हमें ये लगता है, ठीक है, इसमें ज़्यादा भावना आती है इसलिए। भारतीय नौसेना और जापानी नौसेना ने किस क्षेत्र में समुद्री साझेदारी अभ्यास किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी है। The Indian Navy and Japanese Navy undertook the maritime partnership exercise in Bay of Bengal.
तो देखिए भारत और जापान इन दोनों ही नेवीज़ ने बे ऑफ बंगाल में एक नेवल एक्सरसाइज की है। ठीक है, तो ये आपको जानना चाहिए कि किस जगह पर बे ऑफ बंगाल में की है। और भारत की ओर से यहाँ पर शिवालिक और कदमत इन दोनों ही इंडियन नेवल शिप्स ने पार्टिसिपेट किया है, जबकि जापान की ओर से इनके शिप उरागा और हिराडो ने पार्टिसिपेट किया। अगला क्वेश्चन देखिए, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की World Employment and Social Outlook Trends 2022 report के अनुसार 2022 में वैश्विक बेरोजगारी कितने मिलियन तक पहुंच जाएगी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है। So according to the International Labour Organization's World Employment and Social Outlook Trends 2022 report, global unemployment will reach 207 million in 2022। देखिए आपको जानना चाहिए इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसका नाम है World Employment and Social Outlook Trends 2022। तो इसमें उन्होंने कहा है कि 2022 तक 207 मिलियन जो है ग्लोबल एम्प्लॉयमेंट, वैश्विक जो बेरोजगारी की दर रहेगी वो 207 मिलियन हो जाएगी। तो एक क्वेश्चन तो आपके लिए यही है जो मैंने आपको बताया। दूसरा ये है कि आपको पता होना चाहिए World Employment and Social Outlook ये रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई? Answer international labour organisation. बाकी इन्होंने ये भी बोला है कि 2022 में जो लेबर मार्केट रिकवरी है ये भी काफ़ी डाउन रहने वाली है। साथ ही उन्होंने बताया कि 52 मिलियन फुल टाइम जॉब्स करने के लिए जितने आवर्स की ज़रूरत होती है ना, बावन मिलियन फुल टाइम जॉब्स को पूरा करने के लिए जितने आवर्स की ज़रूरत, जितने घंटों की ज़रूरत होती है, उनमें भी काफ़ी कमी देखी जाएगी। बाकी आपको जानना चाहिए इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। डायरेक्टर जनरल गाय राइडर हैं। इसकी स्थापना 1919 में हुई थी। एक सौ सतासी, one eighty seven member states हैं और 1969 का नोबेल पीस प्राइज भी इसको मिला था। और आपको जानना चाहिए यूनाइटेड नेशंस की first and oldest specialised agency है। यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना वर्ष से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। किस देश की सरकार ने महात्मा गांधी को एक प्रमुख मेट्रो स्टेशन समर्पित किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है। So Mauritius government has dedicated a major metro station to Mahatma Gandhi. आपको जानना चाहिए मॉरिशस की गवर्नमेंट ने कहा है कि हमारे यहाँ का एक जो प्रमुख मेट्रो स्टेशन है उसका नाम हम महात्मा गांधी के नाम पर रखेंगे। और ये किस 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 वजह से इन्होंने किया है, क्योंकि भारत की सरकार जो है मेट्रो मेट्रो एक्सप्रेस प्रोजेक्ट, ये मॉरिशस का एक प्रोजेक्ट है मेट्रो एक्सप्रेस प्रोजेक्ट, इसको सपोर्ट कर रही है। तो इसके बदले में मॉरिशस गवर्नमेंट ने एक तरह का एक एक अपन एक अपना वो दिखाते हुए, ठीक है, आ, मतलब एक ग्रेटिट्यूड की भावना पेश करते हुए भारत के लिए कहा है कि महात्मा गांधी के नाम पर हम मेजर मेट्रो स्टेशन का नाम रखेंगे। बाकी आपको जानना चाहिए इंडिया और मॉरिशस ने एक एग्रीमेंट साइन किया है 190 मिलियन यूएस डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट यहाँ पर साइन की गई है export import bank of India, Exim bank और SBM Mauritius infrastructure development company limited के बीच में, जिसके तहत भारत मेट्रो एक्सप्रेस प्रोजेक्ट यहाँ पर डेवलप करवाएगा। हाल ही में हमने ये भी पढ़ा था कि इंडिया और मॉरिशस इन दोनों के ही पीएम ने सोशल हाउसिंग प्रोजेक्ट जो कि 45 मिलियन यूएस डॉलर तक का है, इसको भी लॉन्च किया है। तो ये याद रखेंगे सोशल हाउसिंग प्रोजेक्ट। हाल ही में किस देश ने Arrow three anti ballistic missile system और उसके इंटरसेप्टर का परीक्षण किया? सही आंसर ऑप्शन ए है। So Israel recently test flighted Arrow three anti ballistic missile system and its interceptors. तो याद रखेंगे एरो थ्री ये किससे संबंधित है? इसराइल से संबंधित है, एक एंटी बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम है। कभी कभी ऐसे भी आ जाता है हाल ही में इसराइल ने जो है एरो थ्री का परीक्षण किया है, तो ये क्या है, ठीक है, मिसाइल है या और कुछ है, इस तरह से पूछा जाता है, सैटेलाइट है, क्या है। राष्ट्रीय पर्यटन दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है। National tourism day is celebrated on twenty fifth January. और आपको जानना चाहिए कि इस साल 2022 में इसका थीम रहा है rural and community centric tourism. बाकी आपको जानना चाहिए इस बार सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो मेन इवेंट है, जो नेशनल टूरिज्म डे से संबंधित जो मेन इवेंट है, ठीक है, उसको तेलंगाना के पोचमपल्ली विलेज में जो है इस जो है ऑर्गेनाइज किया है। ये जो है बुनकरों का पूरा एरिया माना जाता है पोचमपल्ली, ठीक है। तो यहाँ की जो इकत साड़ीज़ हैं ये काफ़ी फेमस हैं। और आपको जानना चाहिए पोचमपल्ली को हाल ही में one of the best tourism villages by the United Nations World Tourism Organization ये सिलेक्ट किया गया है। नवंबर 2021 की ये बात है। किस टीम ने नौवीं महिला राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप 2022 जीती है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है। So Ladakh team won ninth women national ice hockey championship 2022। तो देखिए लद्दाख की जो विमेंस की टीम जो टीम है इन्होंने ninth national women's ice hockey championship जीती है और ये ऑर्गेनाइज की गई है ice hockey association of India के द्वारा। कहाँ पर? हिमाचल प्रदेश में। तो इसका वेन्यू आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, काजा एरिया ऑफ हिमाचल प्रदेश। इस वर्ष कितने बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सही आंसर ऑप्शन सी है। So 29 children have been conferred the Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar this year. तो इस साल उनतीस बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, जिनमें कि अलग अलग फील्ड में जो है दिया गया है। इनोवेशन में सात, सोशल सर्विस में चार, चार, स्कॉलास्टिक में वन, स्पोर्ट्स में आठ, आर्ट एंड कल्चर में सिक्स और ब्रेवरी में थ्री, इन सभी कैटेगरी में दिया गया है। तो फिफ्टीन बॉयज़ हैं और फोर्टीन गर्ल्स हैं। एक लाख रुपए का यहाँ पर कैश प्राइज दिया जाता है।
हांगझो चीन में खेले जाने वाले एशियाई खेलों के लिए भारतीय टीम के लिए विदेशी कोच के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है। अ, मैं यहाँ पर आपके लिए एशियन गेम्स स्क्वैश ऐड करना भूल गया, स्क्वैश भी यहाँ पर आएगा, है ना। स्क्वैश का कोच इनको बनाया गया है। मैं PDF में इसको सही कर दूंगा जो PDF लेते हैं, और जिन जो PDF सब्सक्राइबर नहीं है वो अगर नोट्स बनाते हैं तो यहाँ पर स्क्वैश कर लीजिएगा, एशियन गेम्स स्क्वैश। तो देखिए सही आंसर इसका ऑप्शन बी है। So Chris Walker has been appointed as foreign coach for the Indian squash team for the Asian Games to be played in Hangzhou China. देखिए जानेंगे इसके बारे में तो ministry of youth affairs and sports इन्होंने two time world squash championship medallist Chris Walker, इनको जो भारतीय टीम है स्क्वैश खेलने वाली जो भारतीय टीम है उसका फॉरेन कोच नियुक्त किया है। आपको बता दें जो क्रिस वॉकर हैं इन्होंने इंग्लैंड को स्क्वैश में रिप्रेजेंट किया है, साथ साथ साइकिलिंग में भी इन्होंने जो है रिप्रेजेंट किया है। आपको जानना चाहिए कॉमनवेल्थ गेम्स ये बर्मिंघम में खेले जाएंगे 28 जुलाई से 8 अगस्त के बीच में, और एशियन गेम्स ये हांगझोउ चाइना में खेले जाएंगे 10 सितंबर से 25 सितंबर तक, 10 सितंबर से 25 सितंबर तक। गुजरात आपदा प्रबंधन संस्थान और निम्नलिखित में से किसे सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 के लिए चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है। Gujarat Institute of Disaster Management and Vinod Sharma have been selected for the Subhash Chandra Bose Aapda Prabandhan Puraskar 2022। तो देखिए 2022 के लिए यदि हम बात करें इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में, देखिए दो कैटेगरी में दिया जाता है, एक तो इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी है, एक है इंडिविजुअल कैटेगरी। तो इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में किसी संस्थान को दिया जाता है, इंडिविजुअल में किसी व्यक्ति विशेष को दिया जाता है। तो इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में Gujarat Institute of Disaster Management को दिया गया है। इंडिविजुअल कैटेगरी में प्रोफेसर विनोद शर्मा को दिया गया है। पुरस्कार का नाम है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार। तो ये डिजास्टर मैनेजमेंट एक्सीलेंट वर्क करने के लिए पुरस्कार दिया जाता है। आपको जानना चाहिए प्रोफेसर विनोद शर्मा ये Indian Institute of Public Administration में सीनियर प्रोफेसर हैं, साथ ही Sikkim State Disaster Management Authority के वाइस चेयरमैन भी हैं। और इसमें जो इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी है उसमें इक्यावन लाख रुपए का कैश प्राइस दिया जाता है, साथ ही जो इंडिविजुअल कैटेगरी है इसमें पाँच लाख रुपए तक का कैश प्राइस दिया जाता है। ये अवार्ड दिए जाते हैं एनडीआरएफ जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत आती है, इसके द्वारा। साथ ही प्रीवियस अवार्डीज भी हम देख लेते हैं क्योंकि इनको भी पुरस्कार दिया गया, 2019 के भी रुके हुए थे। तो एट्थ बटालियन एनडीआरएफ गाजियाबाद, 2020 की बात करें तो disaster mitigation and management centre of Uttarakhand, साथ ही कुमार मुन्नन सिंह, इन दोनों को दिया गया है। 2021 में डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी को दिया गया इंडिविजुअल कैटेगरी में, और इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में sustainable environment and ecological development society इनको दिया गया है। तो ये आपने तभी पढ़े होंगे, 19, 20, 21 में तब पढ़े होंगे, ठीक है, पर ये दिए अब गए हैं।
विश्व में कौन सा देश खीरे का सबसे बड़ा निर्यातक बनकर उभरा है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए है। So India has emerged as the largest exporter of gherkins in the world. Gherkins होता है ये, जैसा खीरा होता है ना उसी की तरह होता है, छोटा रूप होता है, इसको हम अचारी खीरा भी बोलते हैं, अचार वाला खीरा। तो देखिए वर्ल्ड में इंडिया जो है लार्जेस्ट एक्सपोर्टर बन गया है गेरकिन्स का। और आपको जानना चाहिए भारत ने जो है एग्रीकल्चरल प्रोसेस्ड प्रोडक्ट इनका जो एक्सपोर्ट है, ठीक है, इसकी वैल्यू 200 मिलियन यूएस डॉलर भी पार कर चुके हैं। D A Y N R L M द्वारा कब से कब तक जनवरी 2022 में कृषि पोषक उद्यान सप्ताह मनाया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर इसमें ऑप्शन ए रहने वाला है। So D A Y N R L M has observed agri nutri garden week from tenth to seventeenth January 2022। जानेंगे इसके बारे में क्या चीज़ है। देखिए D A Y N R L M यानी कि दीनदयाल अंत्योदय योजना नेशनल लाइवलीहुड मिशन, तो इसके द्वारा एग्री न्यूट्री गार्डन वीक ये मनाया गया है 10 से 17 जनवरी 2022 में, जिसके तहत इसमें एग्री न्यूट्री गार्डन्स जो है रूरल हाउस होल्ड्स में बनाए गए हैं। आपको जानना चाहिए छिहत्तर हज़ार छः सौ चौंसठ एग्री न्यूट्री गार्डन यहाँ पर बनाए गए इस वीक में, जबकि टारगेट यहाँ पर केवल पिचहत्तर सौ का था। 2021-22 के लिए भारत के लिए नोमुरा की जीडीपी वृद्धि का अनुमान क्या है? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए है। So 8.7% is Nomura's GDP growth forecast for India for 2021-22। देखिए नोमुरा ने ये कहा है कि इंडिया की जो जीडीपी है 2021-22 में ये 8.7% रहने वाली है, पहले उन्होंने 9.2% कहा था। साथ ही इन्होंने ये भी कहा है कि जो थर्ड कोविड नाइन्टीन की जो वेव भारत में चल रही है, इसकी वजह से जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है ये 20% कम हुई है। साथ ही जो Nomura India business resumption index है ये भी अब 102.2 से 100.5 आ गया है। तमिलनाडु के प्रसिद्ध भारतीय इतिहासकार, पुरातत्वविद और पुरालेखविद का नाम बताइए जिनका हाल ही में निधन हो गया। ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी है। So noted Indian historian, archaeologist and epigraphist Ramachandran Nagaswamy from Tamil Nadu passed away recently. ठीक है, तो नाम आप जानेंगे, आर नागास्वामी भी आपको लिखा हुआ मिल सकता है या फिर रामचंद्रन नागास्वामी। तो ये आर्कोलॉजिस्ट रहे, आर्ट हिस्टोरियन रहे और पद्म भूषण से भी इनको सम्मानित किया गया था और तमिलनाडु सरकार के डिपार्टमेंट ऑफ आर्कियोलॉजी के ये फर्स्ट डायरेक्टर भी रहे हैं। साथ ही ये फेमस इसलिए रहे क्योंकि लंदन कोर्ट में ये एक्सपर्ट विटनेस के तौर पर भी पेश हुए थे और केस का नाम था पथुर नटराजा केस, और इन्हीं की बदौलत, इन्हीं के विटनेस होने के कारण तमिलनाडु में जो चोला एरा का, चोला युग का जो ब्रॉन्ज नटराज स्टैचू है वो वापस आया था। बाकी आपको जानना चाहिए तमिलनाडु सरकार ने इन्हें कलाईमामणि अवार्ड से भी सम्मानित किया हुआ है।
इसरो प्रणोदन परिसर IPRC, जहां इसरो ने गगनयान कार्यक्रम के लिए विकास इंजन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया, किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है। So ISRO propulsion complex where ISRO successfully tested Vikas engine for Gaganyaan program is located in Tamil Nadu. देखिए गगनयान प्रोग्राम के बारे में आप सभी ने सुना ही होगा, तो इसके लिए विकास इंजन को सक्सेसफुली टेस्ट किया है यहाँ पर इसरो ने। कहाँ पर किया है? इसरो प्रोपल्शन कॉम्प्लेक्स IPRC, जो कि महेंद्रगिरी तमिलनाडु में है। बाकी हाल ही में हमने पढ़ा था कि इसरो जो है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसके दसवें चेयरमैन बने हैं S Somanath. Prevention of money laundering act PMLA adjudicating authority का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है। So Vinodanand Jha has been appointed as the chairperson of the Prevention of Money Laundering Act Adjudicating Authority. तो देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने विनोदानंद झा इनको नया चेयरपर्सन बनाया है prevention of money laundering act PMLA adjudicating authority का। आपको जानना चाहिए ये जो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी है इसमें एक चेयरपर्सन होते हैं और दो मेंबर होते हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए ये अथॉरिटी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के तहत कार्य करती है और इसका हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। निम्नलिखित में से किसने कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन संस्करण के परीक्षण के लिए RT-PCR diagnostic kit ओम विकसित किया है? सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी रहने वाला है। So Central Drug Research Institute has developed a RT-PCR diagnostic kit OM for the testing of the Omicron variant of corona virus. जानेंगे इस क्वेश्चन के बारे में। तो देखिए CSIR का एक इंस्टीट्यूट है, central drug research institute Lucknow में है। तो यहाँ के साइंटिस्ट ने RT-PCR kit एक डेवलप की है जो कि ओमिक्रॉन स्ट्रेन को तुरंत जो है पहचान लेता है। इसका नाम है ओम, या फिर इसका अगर हम बिल्कुल ऑफिशियल नाम कहें तो यह है इंडिकोव ओम TM, तो इसी को ही ओम कहा गया है। और हाल ही में हमने बहुत महत्वपूर्ण एक करंट अफेयर ये भी पढ़ा था, ओमिश्योर, जो कि इंडिया की फर्स्ट इस तरह की RT-PCR kit है जो कि ओमिक्रॉन का टेस्ट कर सकती है, ओमिक्रॉन वेरिएंट को पता लगा सकती है। और ये किसके द्वारा डेवलप किया गया? ये डेवलप किया गया Mumbai based Tata Medical and Diagnostic Limited, किसके साथ पार्टनरशिप में? Indian Council of Medical Research ICMR के साथ पार्टनरशिप में। तो ये हमने MCQ फॉर्मेट में भी पढ़ा था पहले। किस बैंक ने उभरते एशिया के लिए डेटा सेंटर विकास में निवेश करने के लिए 150 मिलियन अमेरिकी डॉलर की प्रतिबद्धता जताई है, यानी कि कमिटेड रहा है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी है। So Asian Infrastructure and Investment Bank has committed 150 million US dollar to invest in data center development to serve emerging Asia.
जानेंगे इसके बारे में। तो देखिए जो एशिया है, यहाँ का जो मार्केट है उभरता हुआ है, इमर्जिंग मार्केट है। अगर हम डेटा की बात करें, ठीक है, डेटा सेक्टर की बात करें तो यहाँ पर डेटा सेंटर्स के डेवलपमेंट के लिए Asian infrastructure investment bank AIIB जिसे आप वो कहेंगे, इसने 150 मिलियन यूएस डॉलर का इन्वेस्टमेंट जो है कमिटेड किया है। आपको जानना चाहिए AIIB का हेडक्वार्टर्स बीजिंग चाइना में है और इसके प्रेसिडेंट जिन लेकन है और मेंबरशिप है इसकी 104 मेंबर्स। और हाल ही में हमने ये पढ़ा था कि एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक ने चेन्नई मेट्रोपॉलिटन एरिया प्रोजेक्ट के लिए 150 मिलियन यूएस डॉलर का लोन भी अप्रूव किया है। किस लघु वित्त बैंक ने प्लेटिना सावधि जमा योजना की शुरुआत की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है। So Ujjivan small finance bank launched Platina fixed deposit scheme. तो उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक ने प्लेटिना फिक्स्ड डिपॉजिट स्कीम को लॉन्च किया है। आपको बता दें इसके लिए जो मिनिमम एफडी अमाउंट रहने वाला है ये 20 लाख रहेगा और मैक्सिमम अमाउंट 2 करोड़ से कम का रह सकता है। और ये जो डिपॉजिट है इसकी जो टेन्योर रहेगा, इसका जो समय अवधि रहेगी वो एक साल से मैक्सिमम 5 साल के लिए रहने वाली है। बाकी आपको जानना चाहिए उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के MD and CEO Itra Davis हैं। हाल ही में नियुक्ति हुई है, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु में है और टैगलाइन है build a better life. Roch Marc Christian Kabore किस देश के राष्ट्रपति हैं जो अब सैन्य तख्तापलट के कारण नज़रबंद है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी है। So Roch Marc Christian Kabore is the president of Burkina Faso now in the midst of a military coup. Coup मैंने आपको कई बार बता चुका हूँ, इसको कू बोलते हैं, कूप नहीं बोलते, कू। और कू का मतलब होता है तख्ता पलट, जब मिलिट्री जो है अपने हाथ में पावर ले लेती है, जो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट होती है उसको उखाड़ कर। जानेंगे इस इस बारे में। तो देखिए जो बुर्किना फासो की मिलिट्री है, इन्होंने यहाँ के प्रेसिडेंट रोच मार्क क्रिश्चियन काबोरे इनको यहाँ से जो है हटा दिया इनके पद से और गवर्नमेंट को अपने हाथों में ले लिया है। दरअसल पिछले एक साल से यहाँ पर पब्लिक में भी काफ़ी गुस्सा था, क्योंकि यहाँ के लगभग तिरपन लोग जो कि सिक्योरिटी ऑफिसर्स थे इनको जो है गोली से उड़ा दिया गया था जिहादिस्ट के द्वारा, इसलिए लोगों में यहाँ पर काफ़ी गुस्सा था और उसी गुस्से का फ़ायदा यहाँ पर मिलिट्री ने उठाया है। आपको जानना चाहिए अब यहाँ पर जो मिलिट्री लीडर हैं ये हैं पॉल हेनरी संदाओगो दामीबा, तो इन्होंने अपने हाथ में सब ले लिया है। आपको जानना चाहिए बुर्किना फासो के बारे में, वेस्ट अफ्रीका में है। पहले तो आपको ये मानना चाहिए कि किसमें है, तो अफ्रीका में, और अफ्रीका में भी कहाँ है, वेस्ट साइड में ये लोकेटेड है। कैपिटल इसकी देखिए काफ़ी थोड़ा वैसा शब्द है, आपको जानना चाहिए, वागादोगू ये इसकी कैपिटल है। करेंसी है यहाँ की West African CFA franc.
कई बार एग्जाम में आपके ये पूछा गया, एसएससी एग्जाम में पूछा गया एक दो बार कि अपर वोल्टा किस कंट्री को कहा जाता था, किस कंट्री का प्रीवियस नाम अपर वोल्टा था। तो आपको जानना चाहिए बुर्किना फासो को ही अपर वोल्टा बोला जाता था। और 4 अगस्त उन्नीस सौ चौरासी को उस वक्त जो इनके प्रेसिडेंट रहे उन्होंने इसका नाम फिर बुर्किना फासो कर दिया। तो याद रखेंगे अपर वोल्टा किसका नाम था, बुर्किना फासो का। तो ये आप मैप में भी देख सकते हैं, ये पूरा अफ्रीका है और ये वेस्ट में है छोटी सी country Burkina Faso. Brand finance 2022 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन दुनिया भर में आईटी सेवाओं में दूसरा सबसे मूल्यवान ब्रांड है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए है। According Brand Finance 2022, TCS is the second most valued brand in IT services worldwide. याद रखिएगा आईटी सर्विसेज को पूछा गया है, ओवर ओवरऑल नहीं पूछा गया, आईटी सर्विसेज का यहाँ पर पूछा गया है। तो जानेंगे इसके बारे में। तो देखिए सॉफ्टवेयर सर्विसेज एक्सपोर्टर है Tata consultancy services, software export करता है। इसने आईबीएम को जो है पीछे छोड़ दिया है और आईबीएम भी काफ़ी पिछड़ गया है यहाँ पर। और उसी के साथ TCS second most valued brand बन गया है आईटी सेक्टर में, ऐसा कहा है ब्रांड फाइनेंस 2022 की ग्लोबल 500 रिपोर्ट ने। आपको बता दें टीसीएस ने अपनी ब्रांड वैल्यू को काफ़ी बढ़ाया है पिछले 12 महीने में और अब इसकी ब्रांड वैल्यू 16.786 बिलियन यूएस डॉलर की हो गई है। और पहले नंबर पर है एक्सेंचर और इन्फोसिस आपका तीसरे नंबर पर है और आईबीएम आपका फोर्थ नंबर पर पहुंच चुका है। तो first Accenture, second is TCS, third is Infosys and fourth is IBM. और बाकी के इंडियन ब्रांड्स की अगर हम बात करें तो विप्रो सेवन्थ पर है, एचसीएल एट्थ पर है और टेक महिंद्रा फिफ्टींथ पोजीशन पर है। आपको जानना चाहिए ब्रांड फाइनेंस इसके CEO and chairman David Hay है। अच्छा, हाल ही में टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज जो है न्यूज़ में रहा, तो मैंने सोचा यहीं पर ऐड कर देता हूँ जब टीसीएस से संबंधित ये क्वेश्चन है। तो देखिए recently Tata Consultancy Services announced that it is expanding its collaboration with Microsoft Cloud to include the newly launched Microsoft Cloud for Retail. तो देखिए माइक्रोसॉफ्ट क्लाउड ने हाल ही में Microsoft Cloud for Retail launch किया है और इसी के इसी को इसी की सर्विसेज लेने के लिए टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज ने अपना कोलेबोरेशन इसके साथ बढ़ाया है। तो ये आप याद रखेंगे। और अगर हम पिक्टोरियल देखें तो यहाँ से भी आप समझ सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि क्विक रीजन के लिए। पहले पर एक्सेंचर है, फिर टीसीएस, फिर इन्फोसिस, फिर आईबीएम, फिर है कॉग्निजेंट। तो भारतीय कंपनियां कौन कौन है? 2, 3, 7, 8। अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है। So International Customs Day is celebrated on January 26। तो देखिए जनवरी 26 को मनाया जाता है इंटरनेशनल कस्टम्स डे और इस साल 2022 में इसका थीम रहा है scaling up customs digital in transformation by embracing a data culture and building a data ecosystem. बाकी आपको जानना चाहिए वर्ल्ड कस्टम्स ऑर्गेनाइजेशन के बारे में। इसको पहले कस्टम्स कोऑपरेशन काउंसिल बोला जाता था, सीसीसी। इसका हेडक्वार्टर्स ब्रुसेल्स बेल्जियम में है और 183 कस्टम्स एडमिनिस्ट्रेशंस इसके अंडर में हैं या फिर इससे जुड़ी हुई है।
किस कंपनी ने इलेक्ट्रिक वाहनों के निर्माण के लिए महिंद्रा समूह के साथ भागीदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है। So Hero Electric has partnered with the Mahindra group to manufacture electric vehicles. तो हीरो इलेक्ट्रिक जो कि इंडिया की largest electric two wheeler maker है, इसने फाइव ईयर की एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप की है महिंद्रा ग्रुप के लिए, महिंद्रा ग्रुप के साथ, जिसके तहत ये इलेक्ट्रिक व्हीकल्स मैन्युफैक्चर करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ ने चालू वित्त वर्ष के लिए भारत के आर्थिक विकास के अनुमान को घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? सही आंसर ऑप्शन सी है। The International Monetary Fund has cut India's economic growth forecast to 9% for the current fiscal year या फिर फिस्कल ईयर 22। देखिए, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने अपनी रिपोर्ट वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, पहले तो एक क्वेश्चन ये भी बन गया, वर्ल्ड इकोनॉमिक वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक किसके द्वारा जारी की जाती है? आंसर होगा इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है और इसका आंसर जो है बच्चे वर्ल्ड बैंक ज़्यादा करके आते हैं, तो याद रखिए World Economic Outlook International Monetary Fund द्वारा ये रिपोर्ट जारी की जाती है। और इसने कहा है जो करंट फिस्कल ईयर चल रहा है, फिस्कल ईयर 22 2021-22 और मार्च 31 को ये खत्म हो जाएगा, तो इसके लिए जो भारत की जो जीडीपी फोरकास्ट है ये 9% रहने वाली है। अब आपको बता दें जो इनकी फोरकास्ट है ये एस एंड पी की जो फोरकास्ट है 9.5 और मूडीज़ की जो फोरकास्ट है 9.3, सेंट्रल स्टैटिस्टिक ऑफिस की जो फोरकास्ट है 9.2 और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जो फोरकास्ट है 9.5, इससे तो कम है। लेकिन जो वर्ल्ड बैंक की फोरकास्ट है 8.3 और फिच ग्रुप की जो फोरकास्ट है 8.4, इससे ज़्यादा है। बाकी आपको जानना चाहिए I M F I M F ने यह भी कहा है कि जो ग्लोबल ग्रोथ है ये 2021 में 5.9% रहने वाली है और 2022 में तो और कम 4.4% रहेगी। यहाँ से भी आप इसको देख सकते हैं, 2021 में इंडिया की 9, 22 में भी 9 ही बताई है। चाइना की 8.1 बताई है 2021 में और 2022 में 4.8, काफ़ी कम है 2022 में। ठीक है, तो भारत ही सबसे तेज़ यहाँ पर ग्रो करता हुआ दिख रहा है। और अगर वर्ल्ड की बात करें तो वर्ल्ड की 5.9% रहेगी 2021 में और 2022 में 4.4%। ICC men's cricketers of the year किसे चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है। So Shaheen Afridi has been named the ICC men's cricketer of the year. तो देखिए पाकिस्तान के फास्ट बॉलर हैं शाहीन शाहीन अफरीदी, इनको Sir Garfield Sobers trophy for ICC men's cricketer of the year ये दिया गया है। आपको बता दें आईसीसी अवार्ड्स 2021 की अगर बात करें तो जल्दी से देख लेते हैं। ICC umpire of the year बने हैं Marais Erasmus, ICC men's T twenty cricketer of the year बने हैं Mohammad Rizwan of Pakistan, ICC women's T twenty cricketer of the year हैं टैमी बियोमाउंट इंग्लैंड से। ICC emerging men's cricketer of the year है Janneman Malan South Africa. ICC emerging women's cricketer of the year है Fatima Sana Pakistan. ICC men's associated associate cricketer of the year है Zeeshan Maqsood Oman. ICC women's associate cricketer of the year है एंड्रिया मे जेपेडा ऑस्ट्रिया। और ICC men's one day international cricketer of the year है Babar Azam from Pakistan. ICC women's one day international cricketer of the year है Lizelle Lee South South Africa से। और ICC men's test cricketer of the year है जो रूट इंग्लैंड। और Rachael Heyhoe Flint trophy for ICC women's cricketer of the year ये मिला है स्मृति मंधाना को भारत से। गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा को पद्मश्री और भारतीय सेना के किस पदक के प्राप्तकर्ता के रूप में नामित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा। So Olympic gold medalist Neeraj Chopra was named as the recipient of the Padma Shri and Param Vishisht Seva Medal on the eve of Republic Day. पहले तो आप ये जान लीजिए कि ऑन the eve of, ये जो लिखा है ना ईव ऑफ रिपब्लिक डे, यदि आप किसी भी डे से पहले लगा देना on the eve of this, इसका मतलब कि उस दिन से पहले की जो इवनिंग रही है, पूर्व संध्या जो रही है। यदि आप कहें कि on the eve of Sunday, तो इसका मतलब क्या हुआ, सैटरडे की जो इवनिंग होती है उसके बारे में बात की जा रही है। तो on the eve of Republic Day का मतलब क्या हुआ, रिपब्लिक डे 26 जनवरी को होता है, यानी कि 25 जनवरी की शाम की बात कर रहे हैं ऑन the eve of. तो देखिए ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट हैं सूबेदार नीरज चोपड़ा, इनको परम विशिष्ट सेवा मेडल PVSM भी मिला है। और आपको जानना चाहिए इन्हीं के साथ साथ 6 आर्मी पर्सनल, जिनमें से कि 5 को मरणोपरांत शौर्य चक्र से सम्मानित किया गया है, जो कि third highest peace time gallantry award है। किसके द्वारा ये नाम बताए गए हैं? ये प्रेसिडेंट और supreme commander of the Indian air force Ramnath Kovind के द्वारा। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि हमारी जो इंडियन आर्म फोर्सेज हैं उसके सुप्रीम कमांडर कौन है? आंसर होगा रामनाथ कोविंद, यानी कि जो हमारे राष्ट्रपति होते हैं वही इंडियन आर्म फोर्सेस के सुप्रीम कमांडर होते हैं। आप सभी जानते हैं 2021 के टोक्यो ओलंपिक्स में नीरज चोपड़ा ने ओलंपिक गोल्ड मेडल जीता था और ये राजपुताना राइफल्स की फोर्थ बटालियन बटालियन में इनरोल्ड हुए हैं और नायब सूबेदार पर जो है इन्हें डायरेक्ट एंट्री मिली थी 15 मई 2016 को। और साथ ही आपको जानना चाहिए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने 384 गैलेंट्री अवार्ड्स भी डिस्ट्रीब्यूट किए हैं। इस बार हमारा रिपब्लिक डे कौन सा रहा? सेवेंटी थर्ड रिपब्लिक डे रहा है। और इन सब में 12 शौर्य चक्र हैं, 29 PVSM है, यही सब, ठीक है। उत्तम युद्ध सेवा मेडल हैं और 4 उत्तम युद्ध सेवा मेडल्स हैं, 53 अति अति विशिष्ट सेवा मेडल्स हैं। तो ये सब आप देख सकते हैं पॉज करके, ठीक है।
बाकी आप देख सकते हैं जो फाइव पर्सनल्स हैं जिन्हें शौर्य चक्र मरणोपरांत मिला है, इनके नाम आप देख सकते हैं, नायब सूबेदार एम श्रीजीत एंड सिपोय मरुपरोलू जसवंत कुमार रेड्डी, ठीक है, और हवलदार अनिल कुमार तोमर, हवलदार काशीरे बमन अली, और ठीक है, इन सबको मिला है। हवलदार पिंकू कुमार को मिला है। तो इन पांचों को मिला है मरणोपरांत। और जो सिक्स्थ है शौर्य चक्र मिला है राइफलमैन राकेश शर्मा को, फाइव असम राइफल से। किस पैरा एथलीट को पद्म भूषण पुरस्कार के प्राप्तकर्ता के रूप में नामित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है। सो देवेंद्र जजारिया पैरा एथलीट हैं ये, was named as the recipient of the Padma Bhushan award. देखिए इस पर कंप्लीट वीडियो आपके लिए मैंने जो है अपलोड कर की कर दी है, उसको आप जरूर देख देख लीजिएगा। सब डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे, पद्म अवार्ड्स क्या होते हैं, है ना, और क्या क्या पूरी जानकारी आपको उसमें मिलेगी, और कंप्लीट लिस्ट भी मैंने आपको उसमें दे दी है। और इसकी PDF आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, तो आप Current Affairs Funda चैनल को जो है टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर हम आपके साथ कभी कभी जो है काफ़ी महत्वपूर्ण PDF शेयर कर देते हैं जो आपके लिए महत्वपूर्ण रहती है। तो देखिए पैरा एथलीट है देवेंद्र जजारिया और इनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। पद्म भूषण क्या है? थर्ड हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है। तो आप जानते हैं कि इन्होंने दो गोल्ड मेडल्स जीते हुए हैं जैवलिन कंपटीशन में, एक तो 2004 में एथेंस में और एक रियो 2016 में गोल्ड मेडल की हम बात कर रहे हैं। और टोक्यो पैरालंपिक में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था एफ फोर्टी सिक्स इवेंट में। बाकी अगर हम अदर पद्मश्री अवार्डीज की बात करें तो इसमें पैराशूटर अवनी लेखारा है, पैरा बैडमिंटन प्लेयर प्रमोद भगत है और para javelin thrower Sumit Antil हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए कि जो पद्मश्री में और कौन कौन से नाम है, कलारीपयट्टू ये मार्शल आर्ट है तो शंकर नारायण मेनन है, और international martial arts champion Faisal Ali Dar हैं, और former Indian football team captain Brahmanand Sankhwalkar हैं, और विमेंस हॉकी प्लेयर वंदना कटारिया भी हैं। गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर किस पुलिस विभाग को सर्वाधिक वीरता पदक प्राप्त हुए? सही आंसर ऑप्शन डी है। On the eve of Republic Day Jammu and Kashmir police department receive the high bravery medals. जानेंगे इनके बारे में। तो देखिए 115 मेडल जीते हैं यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर पुलिस ने, जो कि highest number of bravery medals है, सबसे ज़्यादा जम्मू एंड कश्मीर पुलिस ने जीते हैं। उसके बाद 30 जीते हैं सीआरपीएफ ने, 10 जीते हैं छत्तीसगढ़ पुलिस ने, 9 उड़ीसा पुलिस ने, 7 महाराष्ट्र पुलिस ने, 3 जीते हैं इंडो तिब्बतन पुलिस फोर्स ने और सशस्त्र सीमा बल ने, जबकि दो दो जीते हैं बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ने। बाकी आपको जानना चाहिए President's police medal for distinguished service किसे मिला है? रितु मिश्रा को मिला है, सुदेश चंद्रकांत सावंत को मिला है और रश्मि सिन्हा को मिला है। साथ ही पुलिस मेडल फॉर गैलेंट्री मिला है आपका यहाँ पर अशोक कुमार को, सुरेश लाल को, नीला सिंह को।
फुलर्टन इंडिया और निम्नलिखित में से किसने एमएसएमई को डिजिटल ऋण देने के लिए साझेदारी की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर ऑप्शन ए है। So Fullerton India and Paytm have announced a partnership to expand digital lending to MSMEs. तो देखिए फुलर्टन इंडिया या फिर 197 कम्युनिकेशन लिमिटेड या पेटीएम। देखिए फुलर्टन इंडिया ने किसके साथ साझेदारी की है, या तो आप कह दीजिए 197 कम्युनिकेशंस लिमिटेड या आप कह दीजिए पेटीएम। ठीक है, एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है तो या तो यहाँ पर पेटीएम लिखा होगा या फिर यही 197 कम्युनिकेशंस लिमिटेड, क्योंकि जो पेटीएम है इसकी ओनर ही ये है 197 कम्युनिकेशंस लिमिटेड। ठीक है, तो दोनों में से कोई भी आप ले सकते हैं। क्वेश्चन में हमने पेटीएम लिया ताकि आपको आसानी से समझ में आ सके। तो इन दोनों ने एक पार्टनरशिप की है जिसके तहत ये एमएसएमई को लोन प्रोवाइड कराएंगे। तो पेटीएम पोस्टपेड जो प्रोग्राम है इसका ये जो है फ़ायदा लेंगे। पोस्टपेड मतलब बाय नाउ पे लेटर। बाकी आपको जानना चाहिए फुलर्टन इंडिया इसके सीईओ एमडी शांतनु मित्रा हैं और पेटीएम लैंडिंग के सीईओ हैं भावेश गुप्ता। भारत और मध्य एशियाई देशों के बीच कितने वर्षों के राजनयिक संबंध हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए है। So India and Central Asian countries have 30 years of diplomatic relations between them. देखिए क्वेश्चन क्यों लिया गया है, आपको जानना चाहिए। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हाल ही में first India Central Asia summit इसको वर्चुअल फॉर्मेट में होस्ट किया है, जिसमें कि सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ जो हैं आपकी फाइव सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ जो हैं कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और किर्गिस्तान, इन पांचों ही कंट्रीज़ के प्रेसिडेंट ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। तो एक चीज़ तो आप ये याद रखेंगे कि किस देश ने इसको होस्ट किया, तो भारत ने इसको होस्ट किया है। और कौन सा एडिशन था, ये फर्स्ट एडिशन था। तो first India Central Asia summit ये रही है। पांचों ही सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के प्रेसिडेंट ने इसको इसमें पार्टिसिपेट किया है। आपको जानना चाहिए इसी साल इंडिया और सेंट्रल एशिया ये दोनों ही थर्टीथ एनिवर्सरी मना रहे हैं आपस में, जो इनके डिप्लोमेटिक टाइज हैं वो पूरा होने के संबंध में। तो इंडिया और सेंट्रल एशिया के बीच जो डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं उनको इस बार दो हज़ार बाईस में तीस साल पूरे हो गए हैं। तो इसलिए क्वेश्चन आपके लिए इस तरह से फ्रेम किया गया है। बाकी आपको ये जानना चाहिए सेंट्रल एशियन कंट्रीज की कैपिटल और करेंसी, ये आपके एग्जाम में पूछ ली जाती है। तो कजाकिस्तान की अगर हम बात करें तो कैपिटल नूर सुल्तान है, करेंसी है यहाँ की कजाकिस्तानी तेंज। उज्बेकिस्तान की कैपिटल ताशकंद है और करेंसी यहाँ की उज्बेकिस्तानी सोम है। ताजिकिस्तान की बात करें तो कैपिटल दुशानबे है और करेंसी यहाँ की ताजिकिस्तानी सोमोनी है। तुर्कमेनिस्तान की बात करें तो कैपिटल अश्काबाद है और करेंसी है तुर्कमेनिस्तानी मानद। किर्गिस्तान की बात करें तो कैपिटल बिश्केक है और करेंसी है किर्गिस्तानी सोम।
चलिए आगे बढ़ते हैं। रूसी, चीनी और ईरानी नौसेनाओं ने किस जल निकाय में यानी किस वाटर बॉडी में चीरू 2022 नौसैनिक अभ्यास किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है। The Russian, Chinese and Iranian navies undertook naval exercise Chiru 2022 in Gulf of Oman. जानेंगे इसके बारे में। देखिए, चाइनीज नेवी ने भी अपना एक डेस्ट्रॉयर उरुमकी इसको भेजा है गल्फ ऑफ ओमान में। क्यों? क्योंकि ये रशियन और ईरानियन नेवीज के साथ एक जॉइंट ड्रिल इसने की है जिसका नाम है C H I R U twenty twenty two. Chiru आप इसको बोल सकते हैं, यानी कि चाइना, ईरान और रशिया। थोड़ा सा हम यहाँ पर ज्योग्राफी को भी एक बार देख लेंगे। देखिए, ये आप देख रहे हैं, ये है ये है गल्फ ऑफ ओमान जहाँ पर ये अभ्यास हुआ है, और ये आप देख रहे हैं पर्सियन गल्फ ये, और ये पूरा इधर अरेबियन सी है, अरब सागर है, और ये इतना ईरान है पूरा ये, और जो ये लाइन दिख रहा है सीधा इधर पाकिस्तान है। तो देखिए, अरेबियन सी से यदि आप पर्सियन गल्फ में जाना चाहते हैं तो गल्फ ऑफ ओमान से जाएंगे, तो आप कह सकते हैं कि अरेबियन सी को पर्सियन गल्फ से कौन कनेक्ट करता है? गल्फ ऑफ ओमान। या फिर अगर आप देखें स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस, तो ये है यहाँ पर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस, तो आप कह सकते हैं Strait of Hormuz connects Persian Gulf with Gulf of Oman. ठीक है, ये चीज़ आप समझ लीजिए। इसी तरह से बिल्कुल इसी का ऑपोजिट हम अगर देखें यहाँ पर गल्फ ऑफ एडन, तो ये यमन और जिबूती के बीच में है, जिबूती के बीच में है गल्फ ऑफ एडन। और यहाँ पर आप देख रहे हैं रेड सी, और इस साइड फिर इजिप्ट आ जाता है आपका, जॉर्डन, इसराइल, ये सब आ जाते हैं। तो गल्फ ऑफ एडन और ये है रेड सी, है ना। अब इन दोनों को कौन कनेक्ट करता है? बब एल मंडब। तो ये बब एल मंडब यहाँ पर है। तो बब एल मंडब क्या करता है आपका? गल्फ ऑफ एडन को रेड सी से कनेक्ट करता है। और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज किसके बीच में आपका? Persian Gulf of Gulf of Oman के बीच में। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपके पूछ लिए जाते हैं एसएससी ऐसे एग्जाम में, तो ये आप याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल 500 2022 रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा दुनिया का सबसे तेजी से बढ़ने वाला ब्रांड है? ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर ऑप्शन सी है। So TikTok is the world's fastest growing brand as per the Brand Finance Global 500 2022 report. तो देखिए यहाँ पर ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल 500 2022 रिपोर्ट के अनुसार जो टिकटॉक है ये वर्ल्ड का फास्टेस्ट ग्रोइंग ब्रांड है। दूसरे नंबर पर स्नैपचैट है और तीसरे नंबर पर है काकाओ और फोर्थ पर है एएमडी। इस तरह से आप देख सकते हैं इस पहले नंबर पर टिकटॉक है, 215% जो है ये बढ़ा है अगर हम इसकी एक साल की बात करें। उसके बाद आप स्नैपचैट देख सकते हैं, फिर है काकाओ और फिर है एएमडी।
ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के भ्रष्टाचार सूचकांक में भारत का स्थान क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है। So 85 is India's rank in the Transparency International corruption index. जानेंगे इसके बारे में। पहले आपको ये जानना चाहिए कि करप्शन परसेप्शन इंडेक्स ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? ये किया जाता है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा। तो इसमें 180 कंट्रीज़ को कंसिडर किया है, जिसमें कि अपने भारत का स्थान आया है 85। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन बनता है वो इस तरह से बनता है कि भारत का अगर हम बात करें साउथ एशिया में या फिर आपस के पड़ोसी देशों में क्या पोजीशन रही, तो आपको जानना चाहिए कि जो हमारे नेबर्स हैं जैसे चाइना है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है, नेपाल है, ठीक है, भूटान है, तो भूटान को छोड़कर बाकी और देशों से अगर हम कंपेयर करें तो भारत की रैंक जो है काफ़ी अच्छी है। आप देख सकते हैं except Bhutan all of India's neighbours are ranked below it. तो क्वेश्चन में पूछा जा सकता है निम्नलिखित में से कौन करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में भारत से ऊपर है, अच्छी पोजीशन पर है, तो आंसर होगा उसमें भूटान। खैर अब ये देखिए 2021 में भारत की रैंक रही 86 और यहाँ पर इस बार रही है 85। स्कोर सेम है, CPI corruption perception index score पहले भी 40 था, अब भी 40 है। आपको बता दें इंडिया की 85 रैंक है तो मालदीव भी 85 पोजीशन पर ही है, तो दोनों कंट्रीज़ की 85 रैंक है। बाकी आपको जानना चाहिए कि यहाँ पर देखिए दो पैरामीटर, एक तो ज़ीरो एक हंड्रेड। जो जीरो के जितने पास होगा यानी कि हाईली करप्ट है, जो हंड्रेड के जितने पास जाता जाएगा यानी कि क्लीन है, जिसका पूरा हंड्रेड है यानी कि वेरी क्लीन, जो जीरो पर है वो है हाईली करप्ट। बाकी आपको देखना चाहिए कि जो पहले नंबर पर डेनमार्क रहा, उसी के साथ फिनलैंड और न्यूजीलैंड, इनकी भी रैंक वन है। रैंक फोर की बात करें तो नॉर्वे, सिंगापुर, स्वीडन, और रैंक सेवन की बात करें तो स्विट्जरलैंड। इस तरह से आप देख सकते हैं। देखिए रैंक थ्री और रैंक फाइव इन्होंने नहीं दिया है, ये मैंने आपकी इनकी साइट, इनकी जो साइट है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की, यहीं से ये चार्ट लिया है। तो आप देख सकते हैं रैंक वन किस किस की है, डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड की। फिर फोर्थ पोजीशन में नॉर्वे और सिंगापुर है और स्वीडन भी है। सेवन्थ पर है स्विट्जरलैंड। जी बालासुब्रमण्यम को किस देश में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है। G Balasubramaniam has been appointed as the next high commissioner of India to Nigeria. तो नाइजीरिया में नेक्स्ट हाई कमिश्नर बनाए गए हैं जी बाला सुब्रमण्यम। आपको जानना चाहिए नाइजीरिया की कैपिटल अबूजा है, करेंसी है नाइजीरियन नायरा। भारत ने सुनामी के मद्देनजर किस देश को टू लाख अमेरिकी डॉलर की तत्काल राहत सहायता की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है। India announced two lakh US dollar immediate relief assistance to Tonga in the wake of tsunami. In the wake of का मतलब होता है मद्देनजर, ठीक है, कोई चीज घटना हुई है उसके बाद, इन द वेक ऑफ.
तो देखिए भारत ने यहाँ पर टोंगा को, यहाँ पर सुनामी आई है, हमने MCQ फॉर्मेट में पहले डिस्कस भी किया था, तो टू लाख यूएस डॉलर की यहाँ पर सहायता दी है। आपको जानना चाहिए यहाँ पर एक वोल्केनो इरप्ट हुआ था, पंद्रह जनवरी की ये बात है, हुंगा टोंगा हुंगा हापई, ये इसका नाम है वोल्केनो का, ये आप याद रखेंगे। इसके बाद काफ़ी दहशत यहाँ पर फैल गई, ठीक है, सुनामी यहाँ पर आई, कई के कई जो है घर यहाँ पर उजड़ गए। उस 20 दिवसीय संयुक्त समुद्री अभ्यास का नाम बताइए जो भारतीय नौसेना द्वारा अरब सागर में आयोजित किया गया। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी है। So a 20 day joint maritime exercise called Paschim Lehar was conducted by Indian Navy at the Arabian Sea. तो कहाँ पर? अरेबियन सी में इसको कंडक्ट किया गया है, नाम रहा पश्चिम लहर, और वेस्ट कोस्ट यानी कि अरेबियन सी है ना, और किसके द्वारा किया गया? वेस्टर्न नेवल कमांड के द्वारा इसको जो है हेड किया गया है। तो 20 दिन की एक्सरसाइज रही है। किस बैंक ने गोकी के साथ मिलकर C U B fitness watch debit card launch किया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है। So City Union Bank has launched C U B fitness watch debit card in tie up with GOQii. देखिए सिटी यूनियन बैंक जो कि भारत का ओल्डेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक है, इसने smart tech enabled preventive health care platform है ये गो की, इसके साथ एक एमओयू साइन करके क्या लॉन्च किया है? एक वियरेबल पेमेंट सॉल्यूशन जिसका नाम है C U B fitness watch debit card. तो ये आप याद रखेंगे। बाकी आपको जानना चाहिए सिटी यूनियन बैंक का हेडक्वार्टर्स कुंभकोणम तमिलनाडु में है। इसके M D and C E O doctor N Kamakoti हैं। टैगलाइन है इसकी ट्रस्ट एंड एक्सीलेंस सिन 1904। और हाल ही में हमने एक महत्वपूर्ण करंट अफेयर और पढ़ा था सिटी यूनियन बैंक से संबंधित कि इसने एनपीसीआई के साथ पैक्ट करके एक वियरेबल की चेन सॉल्यूशन जो है डेबिट कार्ड कस्टमर्स के लिए लॉन्च किया है जिसका नाम है ऑन द गो। तो ऑन द गो हो गया एक तो आपका, एक हो गया C U B fitness watch debit card, तो दोनों ही किसके प्रोडक्ट हैं? सिटी यूनियन बैंक के। चलिए आगे बढ़ते हैं। लार्सन एंड टुब्रो इन्फोटेक ने कम लागत कम आवृत्ति वाले 5G नेटवर्क विकसित करने के लिए किस आईआईटी के साथ भागीदारी की है? सही आंसर ऑप्शन बी है। So Larsen and Toubro Infotech has partnered with IIT Madras to develop a low cost low frequency 5G network. तो देखिए यहाँ पर low cost low frequency 5G networks develop करने के लिए Larsen and Toubro Infotech LTI इसने Indian Institute of Technology Madras के साथ एक एमओयू साइन किया है।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के 20 जिलों के लिए भारत का पहला जिला सुशासन सूचकांक जारी किया है? सही आंसर ऑप्शन डी है। The Union Minister of Home Amit Shah has virtually released India's first district good governance index for 20 districts of Jammu and Kashmir. जानेंगे इसके बारे में। अमित शाह कौन है? ये यूनियन मिनिस्टर ऑफ होम है and union minister of cooperation है, दोनों ही मिनिस्ट्री इनके पास है। तो इन्होंने इंडिया का first district good governance index जो है लॉन्च किया है जम्मू एंड कश्मीर के लिए। ये किसके द्वारा प्रिपेयर किया गया है? Department of Administrative Reforms and Public Grievances ने government of Jammu and Kashmir के साथ मिलकर इसको तैयार किया है। आपको जानना चाहिए टॉप फाइव डिस्ट्रिक्ट्स के बारे में, कौन टॉप फाइव डिस्ट्रिक्ट रहे? तो ये रहे जम्मू, फिर डोडा, फिर सांबा, फिर पुलवामा और फिर श्रीनगर। निम्नलिखित में से कौन 2021 में कारोबार किए गए अनुबंधों की संख्या के मामले में दुनिया के सबसे बड़े डेरिवेटिव एक्सचेंज के रूप में उभरा है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है। So National Stock Exchange of India has emerged as the world's largest derivatives exchange in 2021 in terms of the number of contracts traded. जानेंगे इसके बारे में। देखिए, National Stock Exchange of India ये लगातार तीसरे साल तो 2021 में वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेरिवेटिव एक्सचेंज बना है यदि हम नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स ट्रेडेड की बात करें, ऐसा कहा है फ्यूचर इंडस्ट्री एसोसिएशन ने। साथ ही यदि हम कैश इक्विटीज़ की बात करें तब इसकी पोजीशन फोर्थ नंबर पर है। ठीक है, यदि ट्रेड्स जो है वो कैश इक्विटीज़ में हुए हैं तब फोर्थ पोजीशन पर है, और यदि जो अगर हम के total number of contracts traded की बात करें तो ये फर्स्ट पोजीशन पर है। आपको जानना चाहिए नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के बारे में, इसकी स्थापना 1992 में हुई थी और ये भारत का पहला एक्सचेंज है जो कि fully automated screen based electronic trading system की शुरुआत जिसने की थी। साथ ही आपको जानना चाहिए ये वर्ल्ड का टेंथ लार्जेस्ट स्टॉक एक्सचेंज है। विक्रम लिमाये ये एनएससी के managing director and chief executive officer हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए 1996 में इसके द्वारा निफ्टी 50 इंडेक्स लॉन्च किया गया था। बीसवें ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीतने वाली फिल्म कुंजगल के निर्देशक कौन है? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है। So P S Vinod Raj is the director of the film Koozhangal that won the best film award at the twentieth Dhaka International Film Festival. जानेंगे इस क्वेश्चन के बारे में। देखिए, बीसवां ढाका इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ये ढाका बांग्लादेश में हाल ही में कंक्लूड हुआ है, संपन्न हुआ है, और इसमें best film award in Asian film competition category ये दिया गया है कुजांगल को। और आपको बता दें इसके डायरेक्टर हैं पी एस विनोद राज। साथ ही आपको जानना चाहिए इंडियन एक्टर जयसूर्या, इनको बेस्ट एक्टर अवार्ड दिया गया है सनी इस फिल्म के लिए, जिसको डायरेक्ट किया है रंजीत शंकर ने।
साथ ही आपको जानना चाहिए बेस्ट स्क्रिप्ट राइटर अवार्ड दिया गया है आपका इंद्रनील रॉय चौधरी और सुगाता सिन्हा को। ठीक है, किस लिए? फॉर इंडिया बांग्लादेशी फिल्म मयार जोंजल। और इस मूवी को जो डायरेक्ट किया है ये इंद्रनील रॉय चौधरी ने किया है। बाकी आपको जानना चाहिए स्पेशल ऑडियंस अवार्ड ये दिया गया है इंडियन फिल्म शेमकोर को, जिसको डायरेक्ट किया है असमीज एक्टर एमी बरुआ ने। आपको जानना चाहिए जो fifty second international film festival of India हुआ गोवा में, इसमें भी जो ये फिल्म है शेमकोर, ये ओपनिंग फिल्म के रूप में सिलेक्ट की गई थी। भारत का पहला ग्राफीन इनोवेशन सेंटर किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? सही आंसर ऑप्शन ए है। So India's first graphene innovation centre will be established in Kerala. तो देखिए डिजिटल यूनिवर्सिटी केरला ये सी एम ई टी त्रिचूर के साथ मिलकर India innovation centre for graphene, जो कि इंडिया का first graphene research and development incubation centre है, इसको स्थापित करेगा। और इसमें टाटा स्टील लिमिटेड भी इसमें इंडस्ट्रियल पार्टनर रहेगा। साथ ही आपको जानना चाहिए हमने केरल से संबंधित एक और Current Affairs हमने जाना है कि Kerala Kerala got its first ever scientific bird atlas. तो केरल के लिए जो है फर्स्ट एवर इसकी पहली साइंटिफिक बर्ड एटलस तैयार की गई है। भारत ने कितने billion US dollar electronics power house बनने के लिए पाँच साल के रोड मैप का अनावरण किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है। So India unveiled a five year road map to becoming 300 billion US dollar electronics power house. जानेंगे इसके बारे में। देखिए ministry of electronics and information technology, इसने आईसीईए के साथ कोलेबोरेट करके five year road map and vision document launch किया है इलेक्ट्रॉनिक्स सेक्टर के लिए। और इस रोड मैप का टाइटल है 300 billion US dollar sustainable electronics manufacturing and exports by 2026। आपको जानना चाहिए पार्ट टू है, इससे पहले पार्ट वन लॉन्च किया गया था नवंबर में और उसका टाइटल था increasing India's electronics export and share in GVCs. साथ ही आपको जानना चाहिए अभी फिलहाल जो इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर है वो 75 बिलियन यूएस डॉलर का है और इसको बढ़ाकर जो इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है इसको 300 बिलियन यूएस डॉलर करने का यहाँ पर जो है बात कही गई है इस विजन डॉक्यूमेंट में। बाह बाह्य वाणिज्यिक उधार यानी ईसीबी, जिसे एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स भी बोलते हैं, इसके लिए ऑप्टिमल हेज रेशो क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है। So 63% is the optimal hedge ratio for the external commercial borrowings. देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक वर्किंग पेपर अपनी वेबसाइट पर डाला है जिसका टाइटल है India's external commercial borrowings determinants and optimal hedge ratio. इस पेपर को लिखा है रंजीव ने। देखिए पहले आपको जानना चाहिए एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स क्या होती है। एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स का मतलब होता है मान लीजिए भारत में कोई व्यक्ति है, वो विदेश से जो है लोन उठाता है, है ना, अपने कमर्शियल पर्पस के लिए, और वो लोन किस में हो, फॉरेन करेंसी में हो, तो उसको बोलते हैं एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग। जैसा नाम से भी है एक्सटर्नल, यानी बाहर से आपने लिया है, ठीक है, जो आपका लेंडर है, जो आपको पैसा दे रहा है वो नॉन इंडियन है, है ना, और क्या है कमर्शियल, कमर्शियल यूज़ के लिए बोरोइंग्स, यानी कि आप पैसा ले रहे हैं, तो उसको बोलते हैं एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स। ठीक है, तो ये पेपर यहाँ पर जारी किया गया है। तो इसमें ये बोला गया है, this paper examines the determinants of external commercial borrowings raised by firms in India and identifies an optimal hedge ratio for the ECB's portfolio. देखिए हेज रेशो को आप इस तरह समझ सकते हैं। हेज रेशो का मतलब क्या होता है कि आपने जो उठाया है, है ना, वो किस तरह से, मान लीजिए जो इंडियन करेंसी है वो और डाउन चली जाती है, तो जो आपने पैसा उठाया है, ठीक है, उस पैसे पर आपको और कितना लोड पड़ सकता है, है ना, आपका रिस्क और कितना बढ़ सकता है। तो ये एक रिस्क मैनेजमेंट के लिए होता है ये हेज रेशो। तो यहीं पर इस पेपर में बताया कि जो हेज रेशो है, आपको बताया कि इंडियन रुपी जो है काफ़ी उसका एडवर्स इम्पैक्ट पड़ा है, है ना, और क्योंकि काफ़ी डिप्रिशिएट हो रही है हमारी करेंसी कोरोना के टाइम में, तो इसलिए इन्होंने ऑप्टिमल हेज रेशो बताया है 63%। किसके लिए? एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स के लिए। भारतीय शास्त्रीय नृत्य प्रतिपादक मिलीना साल्विनी, जिनका हाल ही में निधन हो गया, को किस नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है। Indian classical dance exponent Milena Salvini, who passed away recently, was conferred with Padma Shri. तो देखिए मिलेना साल्विनी जो कि Italian born French exponent and teacher थी इंडियन क्लासिकल डांस की, खास करके कथकली की, इनका हाल ही में फ्रांस में निधन हो गया है। आपको बता दें इंडिया का fourth highest civilian award Padmashri से इन्हें सम्मानित किया गया था। हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड कौन सा है? भारत रत्न। फिर सेकंड पोजीशन पे पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण और फिर पद्मश्री। डेनियल मेदवेदेव को हराकर अपना दूसरा ऑस्ट्रेलियन ओपन खिताब किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर होगा option A. So Rafael Nadal beat Daniil Medvedev to lift his second Australian Open title. तो देखिए राफेल नडाल जो कि स्पेन से हैं, इन्होंने रशिया के टेनिस प्लेयर डेनियल मेदवेदेव इनको हराया है और इन्होंने अपना दूसरा ऑस्ट्रेलियन ओपन टाइटल जीत लिया है। पहला ऑस्ट्रेलियन ओपन टाइटल इन्होंने साल 2009 में जीता था। साथ ही इन्होंने एक कीर्तिमान भी हासिल किया है, इन्होंने ट्वेंटी फर्स्ट अपना ग्रैंड स्लैम टाइटल जीता है, जो कि एक रिकॉर्ड है। अब तक 20 पर चल रहे थे ये और नोवाक जोकोविच और रोजर फेडरर, ठीक है, तो अब ये उन दोनों से आगे निकल गए हैं। ट्वेंटी फर्स्ट इन्होंने ये अपना टाइटल जीता है, ग्रैंड स्लैम टाइटल जीता है। साथ ही आपको जानना चाहिए इनके नाम तेरह फ्रेंच ओपन टाइटल्स हैं, जो कि खुद में एक रिकॉर्ड है। साथ ही आपको जानना चाहिए साल 2016 में इन्होंने ओलंपिक गोल्ड मेडल जीता था और इनको द किंग ऑफ क्ले के नाम से जाना जाता है।
हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नामित किया गया? ऑप्शन आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी है। So Pushp Kumar Joshi has been named as the new chairman and managing director of Hindustan Petroleum Corporation Limited. तो एचपीसीएल के नए चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर होंगे पुष्प कुमार जोशी। आपको जानना चाहिए जो हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड है यानी कि एचपीसीएल, ये ओएनजीसी की सब्सिडरी कंपनी है और इसका हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है। भारत की 1964 टोक्यो ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता उस हॉकी टीम के कप्तान कौन थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी रहेगा। So Charanjit Singh was the captain of India's 1964 Tokyo Olympics gold medal winning men's hockey team. जानेंगे इस क्वेश्चन के बारे में। देखिए, जो भारत ने ओलंपिक गोल्ड मेडल जीता था 1964 के टोक्यो ओलंपिक्स में, तो इसके कैप्टन रहे थे चरणजीत सिंह। तो हाल ही में तिरानवे वर्ष की आयु में ऊना हिमाचल प्रदेश में इनका निधन हो गया है। साथ ही आपको जानना चाहिए उन्नीस सौ बासठ एशियन गेम्स 1962 के जो एशियन गेम्स रहे हैं, इसमें जो भारतीय हॉकी टीम थी उसके भी ये मेंबर रहे और यहाँ पर सिल्वर मेडल हमारी टीम ने जीता था। साथ ही आपको जानना चाहिए इन्हें अर्जुन अवार्ड और पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है। भारत के सबसे बड़े इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन कहाँ पर हुआ है? सही आंसर ऑप्शन सी है। So India's biggest electric vehicle charging station inaugurated in Gurugram. तो देखिए इंडिया का biggest electric vehicle charging station ये इनॉग्रेट किया गया है दिल्ली जयपुर नेशनल हाईवे गुरुग्राम पे। और आपको जानना चाहिए इससे पहले जो largest electric vehicle charging station था ये नवी मुंबई में था। और ये जो चार्जिंग स्टेशन है ये किसके द्वारा डेवलप किया गया है? ये इलेक्ट्रीफाई प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा इसको डेवलप किया गया है। भारत की पहली महिला राफेल फाइटर जेट पायलट का नाम बताइए जो गणतंत्र दिवस समारोह में भारतीय वायुसेना की झांकी का हिस्सा थी और यह उपलब्धि हासिल करने वाली दूसरी महिला फाइटर जेट पायलट बनी है। ऑप्शंस आपके सामने हैं मोहना सिंह, शिवांगी सिंह, भावना कांत या फिर अवनी चतुर्वेदी। तो सही आंसर यहाँ पर रहेगा option B. So India's first women Rafale fighter jet pilot Shivangi Singh was part of the Indian Air Force tableau at the Republic Day celebrations, becoming the second women fighter jet pilot to achieve the feat. जानेंगे इसके बारे में। देखिए, जो इंडिया की फर्स्ट वुमेन पायलट हैं जो कि राफेल फाइटर जेट को उड़ाती हैं, इनका नाम है शिवांगी सिंह। तो ये इस बार जो एयरफोर्स की झांकी जो रही रिपब्लिक डे परेड के दौरान उसका हिस्सा रही। आपको बता दें इससे पहले भावना कांत, ठीक है, ये इंडियन एयरफोर्स की जो झांकी है इसका हिस्सा रह चुकी थी। तो अब इस साल रही हैं शिवांगी सिंह। तो इंडियन एयरफोर्स की झांकी का हिस्सा रहने वाली ये second female female fighter jet pilot बन गई हैं।
साथ ही आपको जानना चाहिए इस बार जो इंडियन एयरफोर्स की जो झांकी थी इसका थीम रहा Indian air force transforming for the future. साथ ही आपको जानना चाहिए शिवांगी सिंह ने इंडियन एयरफोर्स 2017 में ज्वाइन किया था। ये वाराणसी, वाराणसी से हैं और पं-, और अम्बाला में जो इंडियन एयरफोर्स की गोल्डन एरो स्क्वाड्रन है उसकी ये पार्ट है। साथ ही आपको जानना चाहिए कि इस बार जो झांकियां रही हमारे गणतंत्र दिवस के इसमें समारोह में, ये अब की बार केवल 21 ही रही हैं। नए मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी है। सो वेंकटरमन अनंता नागेश्वरम, या आप कहेंगे V Anantha Nageswaran has been appointed as the new chief economic adviser. तो देखिए डॉक्टर वेंकटरमन अनंता नागेश्वरन ये नए चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर होंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के। आपको बता दें इससे पहले ये राइटर, ऑथर, टीचर और कंसल्टेंट के रूप में भी कार्य कर चुके हैं। आपको बता दें ये वाला जो पद है चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र का, ये 17 दिसंबर 2021 से ही खाली था, क्योंकि के वी सुब्रमण्यम इन्होंने यहाँ से अपना ऑफिस छोड़ दिया था। ठीक है, तो इनसे पहले कौन थे? के वी सुब्रमण्यम। बाकी आपको जानना चाहिए जो डॉक्टर नागेश्वरन है ये I F M R graduate school of business यहाँ पर डीन भी रह चुके हैं और क्रिया यूनिवर्सिटी इसमें ये विजिटिंग प्रोफेसर ऑफ इकोनॉमिक्स भी रह सके हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए 2019 से 2021 तक ये इकोन-, ये economic advisory council to the prime minister of India इसके पार्ट टाइम मेंबर भी रह चुके हैं। तो एक्सपीरियंस तो इनके पास काफ़ी अच्छा है। ठीक है, तो ये बने हैं चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर। जय भीम और किस फिल्म को चौरानवेवें अकेडमी पुरस्कार के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर आपका ऑप्शन डी रहेगा। So Jai Bhim and Marakkar have been shortlisted for the ninety fourth Academy Awards. देखिए सूर्या एक्टर हैं तो इनकी एक तमिल लीगल ड्रामा है जय भीम, और मोहनलाल जो एक्टर हैं इनका एक ये मलयालम एक्शनर मूवी है मरक्कर, जिसे आप कहेंगे lion of the Arabian sea. तो इन दोनों ही को जो नाइन्टी फोर्थ एकेडमी अवार्ड्स होने वाले हैं, जिसमें कि 276 फिल्म्स शॉर्टलिस्ट की गई हैं, तो इन 276 फिल्म्स में ये भारत की तरफ से जो है शामिल की गई हैं। आपको जानना चाहिए जो जय भीम है इसके डायरेक्टर हैं टी जे गनानावेल, और जो मरक्कर है इसके, इसको लिखा है और डायरेक्ट किया है प्रिय दर्शन ने। साथ ही आपको जानना चाहिए अब, अब तक अच्छा जो ये एकेडमी अवार्ड्स है ना इन्हीं को ऑस्कर बोलते हैं, तो अब तक ऑस्कर में भारत की ओर से कौन-कौन सी एंट्री गई है? तो मदर इंडिया गई है, सलाम बॉम्बे गई है और लगान गई है, लेकिन किसी ने भी जो है ऑस्कर अब तक नहीं जीता है।
भारतीय महिला हॉकी टीम ने 2022 एशिया कप मस्कट ओमान में कांस्य पदक हासिल करने के लिए किस टीम को हराया है? सही आंसर ऑप्शन ए है। So Indian women's hockey team defeated China to attain a bronze medal at the 2022 Asia Cup in Muscat, Oman. देखिए विमेंस हॉकी एशिया कप की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भारत ने चाइना को 2-0 से हराकर ब्रॉन्ज मेडल जीत गया है। साथ ही आपको जानना चाहिए जो प्रतियोगिता है, जो कंपटीशन रहा विमेंस हॉकी एशिया कप, ये आपका मस्कट ओमान में हुआ है और सुल्तान कबूस स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में हुआ है। यहाँ पर जापान ने साउथ कोरिया को हराकर ये वाला टाइटल जीता है, विमेंस हॉकी एशिया कप जीता है। शहीद दिवस किस दिन मनाया जाता है? 23 मार्च को, 30 जनवरी को, या फिर दोनों ही दिन, या फिर इनमें से कोई नहीं? तो सही आंसर ऑप्शन सी है। So Martyrs Day is observed on March twenty third and January thirty as well. तो जानेंगे इसके बारे में। देखिए भारत जो है ना दो शहीद दिवस मनाता है, एक तो 30 जनवरी को मनाता है और एक तेईस तेईस मार्च को मनाता है। तो देखिए 30 जनवरी को तो हम महात्मा गांधी के उपलक्ष्य में मनाते हैं और 23 मार्च मनाते हैं हम भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव जी के उपलक्ष्य में, क्योंकि 23 मार्च 1931, 23 मार्च 1931, इस दिन भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव इन तीनों को ही फांसी हुई थी और ये देश के लिए शहीद हो गए थे। ठीक है, और इनके अलावा और भी जो इंडियन फ्रीडम फाइटर्स हैं उनको इस दिन याद किया जाता है शहीद दिवस के दिन। अब अगर हम बात करें 30 जनवरी को, तो आप सभी जानते हैं 30 जनवरी 1948 को महात्मा गांधी भी जो है शहीद हो गए थे, है ना, तो इनके उपलक्ष्य में शहीद दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो जनवरी 30 महात्मा गांधी संबंधित है, मार्च 23 भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव से संबंधित है। डेटा गोपनीयता दिवस हर साल किस दिन होता है? सही आंसर ऑप्शन ए है। So data privacy day occurs every year on January 28। तो देखिए डेटा प्राइवेसी डे, जिसे यूरोप में डेटा प्रोटेक्शन डे भी बोलते हैं, तो ये काफ़ी इंटरनेशनल एक इम्पोर्टेंट इवेंट है और पूरे ग्लोबली मनाया जाता है 28 जनवरी को। आपको जानना चाहिए साल 2022 में इसका थीम रहा privacy matters. Sathyamangalam tiger reserve ने टी क्रॉस टू या टी एक्स टू जो भी आप कहना चाहें पुरस्कार जीता है। यह रिजर्व किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है। The Sathyamangalam tiger reserve won T cross two award. The tiger reserve is located in Tamil Nadu. तो देखिए सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व जो कि तमिलनाडु में, इसको प्रेस्टिजियस यानी कि प्रतिष्ठित इंटरनेशनल टी क्रॉस टू अवार्ड दिया है। ठीक है, किस लिए दिया है? 2010 के बाद से इसने अपनी जो टाइगर पॉपुलेशन है उसको डबल किया है। साथ ही इसी के जो है नेपाल का जो बार्दिया नेशनल पार्क है इसको भी इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है।
आपको जानना चाहिए जो टी क्रॉस टू, जो आप या फिर टी मल्टीप्लाई टू आप कह सकते हैं, टाइगर गुणा टू है ना, यानी दो गुना करना, इसके नाम अवार्ड के नाम में ही है कि किस लिए दिया जाता है, ठीक है। ये उन सभी टाइगर रिजर्व को दिया जाता है जिन्होंने 2010 के बाद से अपनी टाइगर पॉपुलेशन को दो गुना किया है। तो ये वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड द्वारा दिया जाता है, जिसमें कि conservation, assure tiger standard, fauna and flora international global tiger forum, ठीक है, IUCN integrated tiger habitat conservation programme, ये सभी इसमें शामिल हैं। नेक्स्ट है हमारे पास द टेन ट्रिलियन डॉलर ड्रीम, इस पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी है, डी है। तो देखिए फॉर्मर फाइनेंस सेक्रेटरी हैं सुभाष चंद्र गर्ग, तो इन्होंने ये पुस्तक लिखी है द टेन ट्रिलियन डॉलर ड्रीम, ठीक है। तो इसमें क्या है, इन्होंने बताया क्या क्या रिफॉर्म भारतीय इकोनॉमी में होने चाहिए कि हम 2030 तक 10 ट्रिलियन यूएस डॉलर की इकोनॉमी बन जाए। क्या क्या इशू हैं हमारी पॉलिसी में, इकोनॉमिक पॉलिसी में, वो भी इन्होंने इसमें डिस्कस किए हैं। वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के अनुसार 2021 में वैश्विक सोने की मांग 10% बढ़कर 4021 टन हो गई है। आपको बताना है वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल यानी कि WGC का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? सही आंसर ऑप्शन सी है। So as per the World Gold Council, global gold demand rose to 10% to 4021 tons in 2021. The headquarters of World Gold Council is located in London, United Kingdom. देखिए जो ग्लोबल गोल्ड डिमांड है ये आपका 2021 में 4021 टन पहुंच गई है, यानी कि 10% की जो है यहाँ पर बड़ी बढ़ोतरी देखने को मिली है। तो 50% की जो है यहाँ पर demand, year on year demand भी देखने के लिए मिली है। ऐसा कहा है वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल ने अपनी रिपोर्ट गोल्ड डिमांड ट्रेंड्स 2021 में। आपको जानना चाहिए जो ये वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल है इसका हेडक्वार्टर्स लंदन यूनाइटेड किंगडम में है और इसके सीईओ डेविड टेट है। दुनिया के सबसे बड़े कैनाल लॉक का उद्घाटन किस बंदरगाह शहर में किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है। The world's largest canal lock has been inaugurated in port city IJmuiden, ठीक है, इमुइडेन, यहाँ पे जो जे है ना ये साइलेंट रहता है, इमुइडेन। तो देखिए जो डच किंग है यानी कि नीदरलैंड, डच जब बोलते हैं नीदरलैंड से उसका मतलब होता है विलियम अलेक्जेंडर। तो इन्होंने इमुइडेन सी लॉक इसको ओपन किया है जो कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट सी लॉक बताया जा रहा है। तो ये 500 मीटर लॉन्ग है और सेवनटीन, सेवेंटी मीटर वाइड है। और आपको बता दें ये जो है कहाँ पर है, ये इमुइडेन में है, जो कि एक स्मॉल पोर्ट सिटी है जो कि नॉर्थ सी कैनल को पोर्ट ऑफ एम्स्टर्डम नीदरलैंड से कनेक्ट करती है। तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि किस आ, कि किस जगह पर, तो आप नीदरलैंड्स बोलेंगे, ठीक है, किस कंट्री में आएगा तो नीदरलैंड्स आप यहाँ पर आंसर इसका करेंगे, वरना अगर स्पेसिफिक जगह पूछेंगे तो आप इसको बोलेंगे इमुइडेन।
निम्नलिखित में से कौन विश्व का सबसे मूल्यवान ब्रांड है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए है। So Apple is the world's most valuable brands. आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बाकी टेलीग्राम पर मैं आपको ये शेयर कर दूंगा। इस तरह की चार पांच इमेज हैं, है ना, हम डेली देख रहे हैं इस तरह के क्वेश्चंस। मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड कौन सा है, है ना, और फास्टेस्ट ग्रोइंग ब्रांड कौन सा है, ये सब हम देख रहे हैं। तो ये चार पांच इमेजेस हैं, मैं आपको टेलीग्राम पर सेंड कर दूंगा, उनको सेव कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं इसके बारे में। तो देखिए वर्ल्ड का मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड है एप्पल और इसकी जो वैल्यूएशन है आप देखिए 355 बिलियन यूएस डॉलर की वैल्यूएशन है। सेकंड पोजीशन पर अमेजोन है और थर्ड नंबर पर है गूगल। ऐसा कहा है ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल 500 2022 रिपोर्ट ने। आपको जानना चाहिए सबसे ज़्यादा जो वैल्यूएबल ब्रांड्स हैं ये किस कंट्री में, ये यूएस में है, उसके बाद है चाइना में। साथ ही आपको जानना चाहिए यदि हम सबसे वैल्यूएबल इंडस्ट्री की बात करें तो वो टेक इंडस्ट्री है जो सबसे वैल्यूएबल है। दूसरे नंबर पर है आपका रिटेल। साथ ही आपको जानना चाहिए माइक्रोसॉफ्ट के जो सीईओ हैं आपका Satya Nadella, CEO and chairman Satya Nadella, तो ये वर्ल्ड के टॉप 250 सीईओज की जो लिस्ट है उसमें पहले नंबर पर है। आप देख सकते हैं Microsoft Satya Nadella comes out top in brand finance brand guardianship index 2022 of world's top 250 CEOs। बाकी आपको जानना चाहिए एटिसालट अबू धाबी यूएई में ये वर्ल्ड का स्ट्रॉन्गेस्ट टेलीकॉम्स ब्रांड है 2022 के लिए। भारत ने वर्ष 2022 के लिए संयुक्त राष्ट्र के नियमित बजट आकलन में कितने राशि का भुगतान किया है? सही आंसर ऑप्शन बी है। So India paid 29.9 million US dollar in UN regular budget assessments for the year 2022। तो देखिए जो यूएन रेगुलर बजट असेसमेंट है 2022 के लिए, इसमें भारत ने 29.9 मिलियन यूएस डॉलर पे किए हैं। आपको जानना चाहिए इक्कीस जनवरी 2022 तक 24 मेंबर स्टेट्स ने अपना रेगुलर बजट असेसमेंट यहाँ पर पे कर चुका है। आपको जानना चाहिए भारत जो है, जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है, ठीक है, इसके जो नॉन परमानेंट मेंबर हैं 15, उनमें यहाँ पर शामिल है। ठीक है, जो नॉन परमानेंट मेंबर तो 10 है, 5 परमानेंट है, तो पूरी काउंसिल ये 15 की होती है ना, 15 सदस्यों की, 5 इसमें परमानेंट है। ठीक है, तो भारत क्या है, नॉन परमानेंट मेंबर है और इसकी जो ये मेंबरशिप है ये 31 दिसंबर 2022 तक है, 2 ईयर का टर्म है इसका। किस संगठन ने इनइक्वालिटी किल्स शीर्षक से रिपोर्ट जारी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी है। So Oxfam India has released the report titled Inequality Kills. जानेंगे इस रिपोर्ट के बारे में। तो देखिए ऑक्सफैम की एक रिपोर्ट आई है जिसका टाइटल है इनइक्वालिटी किल्स, यानी कि असमानता, इनइक्वालिटी मतलब असमानता। तो इस रिपोर्ट ने ये कहा है कि जो भारत के रिचेस्ट 98 पीपल हैं तो उनके पास उतनी ही वेल्थ है जितने की भारत में 552 मिलियन जो बॉटम के हैं, जो सबसे निचले दर्जे के जो लोग हैं 552, यदि हम आ, मतलब आर्थिक स्थिति से बात करें तो उनके बराबर जो है 98 इंडियंस की वेल्थ है। तो ये जो 98 इंडियंस हैं ये इतने रिच हैं कि 552 मिलियन पीपल के बराबर इनकी जो है वर्थ है। साथ ही आपको जानना चाहिए कोविड नाइन्टीन से जिस तरह से पूरी दुनिया जूझी है उसमें भी भारत पीछे नहीं रहा और भारत ने इसमें 2021 में 40 नए बिलियनियर्स अपनी लिस्ट में ऐड किए हैं और अब भारत में 142 बिलियनियर्स हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए इनइक्वालिटी की वजह से हर चार सेकंड में कम से कम एक व्यक्ति की जो है मृत्यु हो जाती है। साथ ही इसमें कहा है कि 2021 में जो 84% ऑफ हाउस होल्ड्स हैं इनकी इनकम में कमी आई है, लेकिन सेम टाइम पे जो भारत में बिलियनियर्स की संख्या है वो 102 से बढ़कर 142 हो गई है। साथ ही ये भी कहा गया है कि पेंडेमिक के टाइम पर जो इंडियन बिलियनियर्स हैं इनकी जो वेल्थ है ये 23.14 लाख करोड़ से बढ़कर 53.16 लाख करोड़ पहुंच गई है। और अगर हम पूरे वर्ल्ड की बात करें तो भारत तीसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा बिलियनियर्स जो है भारत में है। साथ ही आपको जानना चाहिए इंडिया में जो बिलियनियर संख्या में 39% का इजाफा देखने के लिए मिला है। साथ ही अगर हम वर्ल्ड की बात करें तो हर 26 घंटे में कोई ना कोई एक नया बिलियनियर जो है बना है पेंडेमिक के टाइम पर, जब से पेंडेमिक शुरू हुई है, तो ऐसा भी इस रिपोर्ट ने कहा है। When was Air India nationalised? Who was Mister Neil Nongkynrih who passed away recently? Which para athlete was named as a recipient of the Padma Bhushan Award? Which state or UT's administrative headquarters is located at Campbell Bay? The European Union launched a case against which country for targeting Lithuania over its stance on Taiwan? तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों आप लोग कमेंट में आंसर नहीं करते हैं, देखिए ऐसा मत कीजिए, कम से कम एक क्वेश्चन का आंसर तो आप दे ही सकते हैं। केवल 10-15 लोगों के ही आंसर आते हैं, बीच बीच में तो 60-60 बच्चे भी आंसर करने लगे थे, तो इस तरह से मत कीजिए, ट्राई किया कीजिए। यदि एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें देने की कोशिश किया कीजिए। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.